तो उन्होंने का मेरा तो व्यक्तिगत लक्ष ये है कि मैं मोक्ष प्राप्ति करूँ लेकिन भारत देश के लिए मेरी भावना है मेरी अपेक्षा है कि भारत में रामराज्य आ जाए ये जो रामराजी की बात गांदी जी ने बार बार कही इस पर बहुत कुछ उन्होंने लिखा बोला लेकिन जब जब गांदी जी के सामने ये प्रशनाया कि आपकी जो कल्बना है रामराजी की वो क्या है तो गांदी जी ने बहुत सहिस्ता से उत्तर दिया कि जो भगवान श्री राम ने कहा वही अब भगवान श्री राम ने रामराजी के बारे में अपने राज्जी के बारे में कहा कुछ कहा इस द्रश्टी से बहुत दिन में खोजता रहा और बहुत सारे रामकथा के जो वित्वान लोग हैं मर्मक के हैं उनसे मिलता रहा कि भगवान श्री राम ने रामराज्जी के बारे में क्या कहा है ज़्यादातर जगे मुझे निराशा हाथ लगी जितने भी रामकथा के वाचक हैं जिनके पास में ये प्रशन लेके गया कि भगवान श्री राम ने रामराज्य के बारे में क्या कहा अपने राज्य के बारे में क्या कहा रामराज्य होता कैसा है उसकी सेना कैसी होती है उसकी अर्थ्वेवस्था कैसी होती है उसके नियम काइदे कानून कैसे होते हैं आखिर वो राज्य है तो उसकी राजनीती क्या है उसकी सीमाएं कैसी है ऐसे ऐसे प्रशनों को लेकर जब जब मैं सादू संतों से राम कथा मरमग्यों से मिलता रहा तो निराशा ही हाथ लगी क्योंकि बहुत कोई उचित और इसपश्ट उत्तर उनके यहां से नहीं मिला फिर कई जगे मुझे ये सुनने को मिला कि ये राम कथा तो अपनी भावना की चीज है हम इसको कहते हैं गाते हैं हमें अच्छा लगता है लेकिन इसमें से देश की किसी समस्या का समाधान निकलता है या भारत की सभी समस्याओं का समाधान निकलता है ऐसा महात्मा गांधी मानते थे उस द्रश्टी से विचार किसी ने किया नहीं फिर मैंने सोचा कि गांधी जी को फिर से पढ़ा जाए कि उन्होंने राम राज्जी के बारे में कहीं तो कोई इशारा किया होगा फिर पढ़ा बार बार पढ़ा तो अंत में उनका एक छोटा सा संकेत मिला कि राम की जो कथा है उसी कथा में ये सब है दिख जाएगा मिल जाएगा रामकथा को मैंने फिर पढ़ना शुरू किया सबसे पहली रामकथा मैंने पढ़ी तो श्री रामचरित्मानस और वो पढ़ने के पीछे दो बड़े आधार थे उसका सबसे बड़ा आधार ये था कि मेरी जो माँ है वो हर दिन श्री रामचरित मानस के सुन्दर कांड का पाठ करती है हर दिन ये उनका देनिक कर्म है और जब तक वो सुन्दर कांड का पाठ नहीं करती है तब तक वो ना खाना बनाती है ना किसी को खिलाती है ना खाने देती है तो कानों में उनके शब्द गूंचते रहे बच्पन से मैं वो सुन्दर कान पढ़ता रहा मा के मातियम से कभी-कभी उन्होंने मुझे पढ़ने के लिए भी बिठाया हमारे घर में एक पुरानी परंपरासी है बहुत साल से चल रही है कि साल में एक बार श्री राम चरित मानस का पाठ होता है 24 गंटे का जो अखंड पाठ होता है उसमें भी मैं बहुत दिन शामिल रहा बहुत दिन श्री राम चरित मानस का पाठ करने के बाद सोचा कुछ और भी पढ़ा जाए तो श्री वालमीक राम हैंट पड़ी उन्होंने भगवान श्री राम की कथा को जिस तरीके से कहा है या लिखा है वो गोस्वामी तुलसिदास जी की तुलना में बहुत अलग है भिन्न है श्री गोस्वामी तुलसिदास जी के भगवान राम है और वो आराध्य है आराध्य के बारे में कोई लिखेगा तो एक दरश्टी से लिखेगा लेकिन गोस्वामी तुलसिदास जी की तुलना में वालमीग जी के लिए राम आराध्य नहीं है वालमीक जी एक तटस्त कभी की तरह से वो सारा वरनन कर रहे हैं कि श्री राम जी के यहां ऐसा ऐसा हुआ उनकी कहानी में ऐसा ऐसा हुआ मेरे एक बहुत नजदी की और जिनको मैं बहुत बांता हूँ अपने जीवन में एक गुरू है श्री धरमपाल जी उनको एक बार मैंने चर्चा की तो श्री धरमपाल जी ने कहा कि देखो अगर तुम राम राजजी को ही समझना चाहते हो राम कथा मैंसे तो भारत में राम कथा लिखने वाले जो दक्षन भारती कवी है या बड़े महान लोग है उसको भी जला देखो मैंने पूछा क्यों तुनन का उसमें तुमको बिल्कुल भिन्न द्रश्टी मिलेगे तो दक्षन भारत में मैं पिछले कुछ वरशों से घूमता हूँ तो वहाँ जो राम कथाएं लिखी गई हैं उनमें सबसे ज़्यादा चर्चित और सबसे ज़्यादा मानी जाने वाली कंब रामाइन है कंब तमिल के एक बहुत बड़े रिशी हुए बहुत बड़े रिशी हुए जैसे हम बालमी का अपने यहां इस्थान मानते है वो स्वामी तुलसी दास का मानते है वैसे ही तमिल समाज के लोग कंब रिशी को बहुत नूचा मानते है तो कंब एक बड़े रिशी हुए उन्होंने श्री राम जी की कथा लिखी है और उसको दक्षिन भारत में कंबन रामाइन के रूप में जाना जाता है और मैंने जब श्री कंबन रामाइन को पढ़ा तो अधभुत लगी मुझे को ऐसा लगा कि मुझे बहुत सारा ग्यान आसानी से उसमें मिल गया फिर श्री राम जी की कथा एक बहुत बड़े कवी ने भी लिखी है आप सब जानते हैं मद्य भारत के एक बड़े कवी श्री कालिदास उन्होंने श्री राम जी की कथा लिखी है रगुवन्शम अग्पुत कथा है वो भी वो मैंने पढ़ी बार बार पढ़ी तो ऐसा करके आठ दस तरह की राम कथा हैं या श्री राम जी की जीवनी वो सब पढ़ने के बाद कुछ मेरे समझ में आया वो निचोड़ आपको अगले एक बड़ गंटे में मैं कहना चाहता हूँ इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि मैं जो भी कुछ कह रहा हूँ वो भारत की वरतमान समस्याओं के समाधान के संदर्व में कहूँगा कि राम जी की कथा में से भारत की समस्याओं के समाधान कैसे निकले आज की जो समस्याओं हम देख रहे हैं अपने देश में राजिनीति के इस्तर पर हो या सामाजिक समस्याओं हो हमारी सब्विता में आई हुई समस्याओं हो या सांस्कृती के इस्तर पर हो इन सभी के समाधान राम जी की कथामें से मुझे दिखाई देते हैं और अब मुझे समझ में आता है कि महात्मा गांदी किस राम राजी की बात करते थे गांदी जी जब बार बार कहते थे कि अगर भारत में रामराजी हो जाए तो सब समस्याओं का समाधान हो जाए अब मुझे उस बात पर बिल्कुल इस्पष्टता है और दिखाई देता है कि अगर इस देश को रामराजी की रास्ते पर ले जाए तो कैसे समस्याओं का बहुत सरल और सुखत समाधान हमें मिल सकता है श्री राम जी की कथा आप सब जानते हैं कथा कहने में मैं समय खराब नहीं करूंगा क्योंकि कथा आप सबी ने सुनी है कथा के बीच में जो between the lines होती है समबाद जो होते हैं जिनमेंसे कोई बात को पकड़के विशलेशन किया जा सकता है ऐसी कुछ बातें आपके बीच में रखोंगा और श्री राम के चरित्र में जो बातें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं वो भी आप से मैं शेयर करने की कोशिश करूँगा मैंने अपने सुविधा की दरश्टी से श्री राम जी की कथा को दो हिस्सों में बाटा है या श्री राम के जीवन को दो हिस्सों में बाटा है एक हिस्सा है उनके जीवन का पूरवार्द और दूसरा हिस्सा है उनके जीवन का उत्तरार्द पूरवार्द का जो हिस्सा है वो उनके जन्म लेने से और उनके वन गमन के एक दिन पहले तक का है जब उनका जन्म होता है और वो अपने पिता के घर आते हैं अपनी माता कोशल्या की कोक से पैदा होकर तो उस दिन से लेकर और वन गमन के लिए प्रस्थान करें वो जीवन का उनका पूरवार्द ये मैंने किया है किसी दूसरे का नहीं है सुविधा की दृष्टी से समझने की दृष्टी से तो उनके जीवन का एक तो है पूरवार्द और दूसरा है उत्तरार्द उत्तरार्द वो कि जब वो अयोध्या की सीमा को छोड़कर वन में चले जाते हैं चौदे वर्ष के लिए वो उनके जीवन का उत्तरार्द है इनी दो हिस्सों में मैंने बाटा है और जब वो वापस लोटते हैं अयोध्या रावड़ पर विजय प्राप्त करके श्री लंका का राज ये विवीशन को सौप कर तो वो भी हिस्सा में उनके उत्तरार्द में ही मानता हूँ पूरवार्द का जो हिस्सा है श्री राम का उसमें बच्पन का जो है वो तो जैसे सभी राजाओं के बेटे बेटियों का है वैसा ही है वो अपने पिता के बहुत लाडले हैं उनके पिता उन पर बहुत ज़्यादा इसनेह रखते हैं मां भी उनको बहुत ज़्यादा इसने करती है और शिरी राम जी के बारे में माना जाता और कहा भी जाता वो खुद अपने मूँ से कहते हैं कि उनके उपर शिरी मती कोशल्या का इसने है तो है केकई का विशेश इसने है सुमित्रा का भी है लेकिन केकई का विशेश ससने है और राम जी इसको बार बार सुईकार करते है वो मानते है कि माता की कोई क्रपा मेरे उपर हुई है जो मुझे चौदे वर्ष का बनवास मिला है जो मेरे जीवन में मैं चाहता हूँ वैसा करने का रास्ता खोल रहा है तो ये कई का विशे सिसने है वो बड़े होते हैं और जैसे ही उनकी उम्र 14 वर्ष के आसपास आती है तो वो राज-काज के काम में रूची लेना प्रारम्व करते हैं तो उनके पिता श्री दशरत ने उनको एक जिम्मेदारी सौपी है जिसको कई वर्ष तक वो निभा रहे ह हैं बहुत इमानदारी से और निष्ठा से जिम्मेदारी क्या है श्री दशरत उनको कहते हैं कि तुम्हें ब्रह्म महूर्त में उठना है और प्रजा के बीच में जाके घूमना है प्रजा के मन के सुख दुख तुम्हें पता करने है और ये आकर मुझे बताने है या मंत्र बिना किसी दुख को महसूस किये हुए या बिना किसी रुकावट के हर दिन नियमित रूप से ब्रह्म महुरत में उठते हैं दैनिक कर्म से निवरत होते हैं और प्रजा के बीच में घूमते हैं प्रजा से हालचाल पूचते हैं लोगों से बात करते हैं आप क्या महसूस करते है राज्य कैसा चल रहा है नीतिया कैसी है राजा के बारे में राजा के राज्य के अधिकारियों के बारे में नियमित रूप से वो फीड़ बैक लेते हैं जानकारी लेते हैं लोट कर आकर दरवार में अपने पिता शरी दशरत को बताते हैं कि देखो इस प्रशन पर पिजा प्रजा ऐसा सोचती है उस प्रशन पर ऐसे सोचती है और दशरत शरी राम की दी गई सूचनाओं के अनुसार बहुत सारे फैसले करते हैं कोई नीती बदलनी है तो नीतियों को बदलते है राज्य के किसी अधिकारी को दंड देना है तो दंड देते है और दशरत जी का ऐसा मानना है कि राम जूट नहीं बोलता क्योंकि उसमें बहुत सारे सद्गुण हैं उनमें से एक सद्गुण है कि उसके मुँसे जूट बात कभी निकलती नहीं, वो जूट कभी बोलता नहीं, सत्य का आचरन हमेशा रखता है और उसे वो छोडता नहीं तो वो जैसा भी आके भगवान रहम उनको बताते हैं, दशरत जी उनको पूरा का पूरा मान करकि अच्छर से सच है, वैसे ही वो न्याय करते हैं, वैसे ही फैसले करते हैं, तो उनका राज बहुत अच्छे से चल रहा है, प्रजा में काफी सुख है, दुख नहीं है, समालेगा, और ये अच्छा राजा सिद्ध होगा, और राम जी भी अपना करतव मान कर उसको नियमित रूप से कर रहे हैं, जब जब उनके सामने ऐसा कोई मौका आता है, कि जाओ, अपने ननिहाल चले जाओ, या अपने किसी रिष्टेदार के घर चले जाओ, तो वो किसी जो भाई हैं भरत, उनको जब मौका मिले ननिहाल जाने का, वो सहर्श तयार रहते हैं, और उनकी मा भी उनको बहुत प्रेरित करती है, कि तुम ज़्यादा समय वहीं रहो तो अच्छा है, तो ऐसा कुछ अंतर सा दिखाई देता है, बाद में उनके इसी उम्र के आसपास क समय में उस राज्य के एक बड़े गुरू, विश्वा मित्र जी आके श्री राम को उनके पिता से मांग लेते हैं, और वो कहते हैं कि देखो, मैं वन में यग्य करना चाहता हूं, और यग्य करने के लिए रास्ते में बहुत सारी रुकावटे हैं, उन रुकावटों में संगार करने में समर्थ हूं, तो मुझे आप अपना बेटा दीजिए, जो इन राक्षसों का संगार करें, और मेरा यग्य निर्वेक्न संपन्न करें, बाद में विश्वा मित्र जी दश्रत के दरबार में आकर पूरी कहानी सुनाते हैं, कि इन राक्षसों ने कैसा उत्प विश्वा मित्र भी उन से कुछ नीचे नहीं है, वशिष्ट की राज दरबार में बहुत इज़त है, सम्मान है, लेकिन विश्वा मित्र का समाज में बहुत सम्मान है, उस समय का जो समाज है, उस समाज में विश्वा मित्र की उँचाई बहुत है, और राज जी के अंदर वशिष्ट की मूँचाई है तो जब विश्वामित्र आते हैं और राम जी को मांगते हैं तो दश्रत कहते हैं कि ठीक है मैं वशिष्ट से बात करूँगा और मेरे गुरु अगर कहते हैं तो जरूर शहर जाने की अनुमती है तो वशिष्ट से दश्रच जी का संबाद होता है उस संबाद में श्री राम जी भी पहुँच जाते हैं हालां कि उनको उनके पिताने अनुमती नहीं दी है कि तुम इसमें शामिल हो लेकिन वो कहते हैं कि मेरे बारे में फैसला हो रहा है इसलिए मेरा रहना आवश्च है तो वशिष्ट जी कुछ ऐसे इशारे में संकेत करते हैं कि राम का वहाँ जाना ठीक नहीं है उसकी जरूरत भी नहीं है हम चाहें तो विश्वा मित्र के साथ अपनी सेना को भेज देते हैं ये सेना जाएगी राक्षोसों का संगार करके वापस आजाएगी इसमें कोई तकलीफ नहीं है तो राम पूछ रहें आप ऐसा क्यों सोचते हैं तो वशिष्ट कहते हैं कि देखो तुमारे पिताजी वरद्द हो चुके हैं इनको अभी ब्यानप्रस्थी होना है राज काच से मुक्त होना है अब तुमें इस राजी को समालना है तुमें ये पद मिलना है इस पर बैठकर इसकी गरिमा है इसकी इज़त है प्रतिष्ठा है वो बढ़ानी है इसलिए हम तुमको वन नहीं भेज सकते सीमाएं बरनन की गई हैं वो सब राक्षसों के कपजे में हैं तो श्रीराम कहते हैं कि मुझे जीवन में एक ही तो मौका मिल रहा है अपने को साबित करने का और आप वो भी मुझसे छीन लेना चाहते हैं और वो कहते हैं कि मुझे तो लगता है कि विश्वा मित्र मेरे अनुभव हो जाए इसकी मैं कोशिश करता हूँ प्रयास पूर्वक लेकिन अगर मैं राजमहल छोड़के चला जाओं और जंगल में रहने लगूं ऐसे ही जैसे सामन निप्रजा रहती है तो मुझे प्रयास पूर्वक अनुभव नहीं करना पड़ेगा आसानी से मुझे अनुभव होने लगे तो जब तक मैं ये राजमहल के सुख नहीं छोड़ूंगा तब तक मुझे दुख का अनुभव होगा नहीं और जब तक दुख का अनुभव नहीं होगा तब तक न्याय और अन्याय का अंतर मुझे नहीं पता होगा श्रे और प्रे का अंतर नहीं मा तो श्री राम जी कहते हैं मेरी एक्षा नहीं इश्वर की एक्षा इश्वर की एक्षा तो वो कहते हैं वो कैसे तो उन्होंने का ये इश्वर की एक्षा है कि मैं जाओं वरना विश्वामित्र ऐसे ही नहीं आए विश्वामित्र खुद इतने तपस्वी हैं और बल्शाली ह जिन्होंने अद्बुत अद्बुत किसम के अस्त्र और शस्त्रों का निर्माण किया है वो चाहें तो राक्षसों का पूरा सामराजी मिटा सकते वो कह रहे हैं कि मैंने एक संकल्प किया है कि राक्षसों के युद्ध नहीं लडूँगा लेकिन वो संकल्प तोड़ भी सकते हैं और संकल तोड़ने का प्राइश्चित करने की भी हैसियत उनकी है लेकिन कुछ विशे सोच विचार कर वो मुझे लेने आये हैं तो मैं मानता हूँ कि ये ईश्वर की कोई इक्षा है और वशिष्ट को कहते हैं कि मैं तो बहुत आस्थावान हूँ इश्वर के प्रती मेरा परम विश्वास है और वो कहते हैं कि नियत निश्चित है इसलिए मुझे लगता है कि ये वंगमन जाना ही है तो वो निकलते हैं और अपने साथ अपने भाई लक्षमन को ले जाते हैं पहले तो वो सोचते हैं मैं अकेला लेकिन लक्षमन उनको बहुत जित करके तयार करते हैं मैं भी आपके साथ चलूँगा लक्षमन की जो मा है सुमित्रा वो उनको बार बार ये सिखा रही है कि तुम्हें राम की छाया बनके रहना है जीवन के किसी भी मोड़ पर उन्हें छोड़ना नहीं है तुमको उनसे स लिक्षा बाद में दशरत का आशीरवाद दोनों मिलकर विश्वामित्र के साथ जाते हैं अब विश्वामित्र के साथ जब वो जा रहे हैं तो सबसे महत्तु की बात जो मुझे समझ में आती है वो ये कि जब उनको कहा उनके पिता शरी दशरत में कि देखो राक्षसों से युद्ध होगा तुम अपने साथ सेना लेकर जाओ तो श्री राम कहते हैं कि सेना लेकर गया तो क्या फाइदा तो कहते हैं अच्छा ठीक है सेना लेकर नहीं जा रहे हो तो अश्टर सस्त्र लेकर जाओ तो उन्होंने का अयोध्या के अश्टर सस्त्रों से लड़ा तो क्या फाइदा फिर वो कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है ना तुम सेना ले जाना चाहते हो ना अश्रसस ले जाना चाहते हो इस राज्जी के कुछ बहादूर सेनिक हैं उनको अपने साथ ले जाओ उन्होंने का नहीं ये तो मैं धर्म युद्ध के लिए जा रहा हूँ नियाई युद्ध के लिए जा रहा हूँ इसलिए जहां जाओंगा वहीं सेना बनाओंगा जहां जाओंगा वहीं अस्त्रशस्त्रों का निर्मान करोंगा जहां जाओंगा वहीं संसाधन जुटाओंगा अब ये जो बात है श्री राम जी की ये आज की बहुत सारी समस्याओं की तरफ इशारा करती है श्री राम में लीडर्शिप है नेत्रत्तु करने की च्वमता है लीडर वो होता है जो जहां जाए वहीं व्यवस्था बना ले और आज के भारत की राजनीत में लीडर पैदा होना बंद हो गए है अब मैनेजर पैदा होते है मैनेजर बनेजर बने वो जिसको सब कुछ दिया जाए तब कुछ करे हमारे आज के नेता पता है क्या कहते है टी-े चाहिए डी-े चाहिए एचारे चाहिए बेसिक सेलरी में इतने सारे इम Will Emerencias चाहिए इतने करोड रुपए का खर्चा चाहिए ऐसी गाड़ियां चाहिए एसी फस्स क्लास का पास चाहिए हवाई जाज की नियमी त्यात्राएं चाहिए तब जाकर हम कुछ करेंगे तो ये लीडर नहीं है ये तो मैनेजर है क्योंकि किसी कमपनी में हम मैनेजर को नियुक्त करते हैं तो उसके लिए सब सुविधाएं जुटा कर देते हैं एक एसी चेमबर होता है गाड़ी होती है टेली फोन होता है मोबाइल फोन होता है सब कुछ होता है सुविधाएं जुटा कर हम देते हैं तब जो काम करता है वो लीडर होता है तो श्री राम में लीडर्शिप है और उनको अपनी लीडर्शिप पर इतना भरोसा है कि वो कह रहा है कि मैं वन में चला गया आप परिशान मत हो जो वन में रहने वाले लोग हैं उनी के बीच से सेना खड़ी करोगा उनके पास जो संसाधन है उनी संसाधनों से अपने काम चलाऊंगा कभी मैं अयोध्या राज की सेना मांगने के लिए नहीं आऊंगा हाँ जरूरत पड़ेगी तो गुरु विश्वा मित्र का निर्देश लेता रहूंगा और युद्ध नीती में उनसे कुछ सीखता रहूंगा लेकिन मांगने तो नहीं आऊंगा उनका अपना अत्व विश्वा से इतने गजब का है और वो लक्ष्मन को पूछने तुम्हें वन्जूर है हम बिना सेना के जा रहे हैं बिना दास दासियों के जा रहे हैं बिना संसाधनों के जा रहे हैं हम अपना रत भी लेके नहीं जा रहे हैं रत भी यहीं छोडेंगे अयोध्या की सीमा खतम हो जाएगी उसके बाद रत आगे नहीं जाएगा पैदल ही जाना पड़ेगा जैसे विश्वा मित्र कहेंगे वैसे ही करना पड़ेगा कंदमूल खाने पड़ेंगे जंगलों में सोना पड़ेगा पेड के नीचे कुटिया बनानी पड़ेगी हो सकता है कि बहुत सारे कीड़े मकोडे हमें परिशान करें उनके बीच में सुरक्षित रहना पड़ेगा तयार हो तो लक्षमन कहता है इसमें पूछने की क्या बात तो वो कहते है नहीं नहीं अभी तक तुमने दुख देखा नहीं है अभी तो राजमहल के सुख में तुम रहे हो तो वो पूछ रहे हैं लक्षमन लक्षमन को कंबन रामाइन में जो रिशी है ना उन्होंने राम के बराबर रखा है मतलब लक्षमन बोलते है रामचरित मानस में लक्षमन ज्यादा सुनते है कंब रामाइन में लक्षमन बोलते है और बराबर बोलते है तो कम रामाइन में लक्षमन कह रहे हैं कि अच्छा आपने कौन सा दुख देखा है इन महलों में आपने अभी तक सुखी सुख देखा है तो मैंने भी देखा है अब आप दुख जेलना शुरू करेंगे मैं भी सीख लूँगा इसमें कोई मुश्किल नहीं है चलो तो दोनों निकलते हैं विश्वा मित्र के साथ विश्वा मित्र के साथ रास्ते भर जो संबाद उनका चला है अदुखुत है बहुत ही अदुखुत है विश्वामित्र राम को बहुत सारे प्रश्ण करते हैं और उन प्रश्णों के जो वो उत्तर देते हैं तो विश्वामित्र गदगद होते हैं वो कहते हैं कि ये लड़का समय से पहले परपको हो चुका है और भविश्य का चक्रवरती समराट या राजा होने की सबी काभिलियत है तो ऐसे बहुत सारे प्रशने है जो विश्वामित्र और राम के सम्बाद के रूप में है तो विश्वामित्र पहला प्रशन पूछ रहे, राम तुम्हें मालूम है हम कहां जा रहे हैं तो हां बन में जा रहे हैं कहीं आपकी कुटिया बनी हुई है वहां राक्षस बहुत उत्पात मचा रहे हैं वो आपको यग नहीं करने दे रहे हैं और आपको यग करना है क्योंकि यग आप अपने लिए नहीं कर रहे हैं समाज के लिए कर रहे है समाज को सुख मिले इसके लिए यग्य कर रहे है तो मैं भी समाज का ये कंग हूँ आपके यग्य में निर्भिक निता आये वो संपन हो ऐसी मेरी एक्षा है उसमें सही हो करने जा रहा हूँ तो वो पूछ रहे हैं विश्वामित्र कि तुम जहां जा रहे हो वहां किस तरह के राक्षज रहते अंदाजा है तो उन्होंने कहा अंदाजा तो नहीं है लेकिन देख लूँगा पता चल जाएगा कितने मजबूत हैं, कितने ताकतवर हैं की शक्ति कितनी है मेरी शक्ति कितनी है तो फिर वो कह रहा है कि सेना तो लिया नहीं है हमने राजा दश्रत तो तयार थे सेना देने के लिए पैसा भी लिया नहीं हमने दास दासिया लिया नहीं हमने मेनेजर लिये नहीं है तुमारे सही होगी है नहीं तुमारे पास अपना तीर कमान है धनुश है लक्षमन के पास इतना है अब क्या करेंगे वहां तो श्री राम कहते हैं एक बाग के वो कहते हैं कि हम जन सेना बनाएंगे राजा दश्रत की सेना तो दूसरे तरह की है हम तो दूसरे तरह की सेना बनाएंगे तो विश्वा मित्र जुग्यासा से पूछते हैं तुमारा क्या मानना है राजा दश्रत की सेना कैसी है तो वो कहते हैं राजा दश्रत की सेना में जितने भी सैनिक हैं वो सब वेतन पर काम करने वाले है तो इनकी जो देशभक्ती है या स्वामी भक्ती है वो वेतन से जुड़ी हुई है जब तक इनको समय से वेतन मिलता रहता है इनके मन में देशभक्ती प्रजुलित रहती है जो एक महिने भी इनका वेतन ना मिले तो ये सब विखर जाते हैं इन में दम नहीं है इनकी ताकत से राक्षस राज्य का सफाया नहीं होता तो फिर विश्वा मित्र पूछ रहे हैं तुम्हें शक है कोई हाँ राम कह रहे हैं बहुत बड़ा शक है अगर राक्षसों का कोई राजा इनके पास आए और हमसे जादा सैलरी और पगार ओफर कर दे तो ये तो सब चले जाएंगे उनके पास इन पे भरोसा नहीं है मुझे तो उन्होंने का तुम्हें ऐसा किसाधार पर कहते हो तो उन्होंने का मैं रोज यही देखता हूँ मैं रोज सुबह ब्रह्म महूर्त में निकलता हूँ सैनिकों के घर में भी जाता हूँ सेना प्रमुक के यहां भी जाके बैठता हूँ उनसे जो संबाद होते हैं उससे मेरे समझ में आता है कि ये पैसे के लिए लड़ने वाले हैं इनकी ताकत नहीं है इसलिए मैं तो ऐसे सैनिक तयार करूंगा जो अपने सम्मान और इज़त के लिए लड़ेंगे अपने अस्तित्त के लिए लड़ेंगे उनकी ताकत इनसे कई गुनी जादा होगी तो विश्वा मित्र पूछ रहा है कि जरा और इस पश्ट करो तो वो कह रहा है कि देखो जंगलों में कोई लोग तो रहते हैं तो विश्वा मित्र से पूछ रहा है बताओ कौन तरह के लोग रहते हैं तो विश्वा मित्र भारत के उन जंजातियों के नाम गिना रहे हैं उनको जो जंगलों में निवास करती है जैसे गोड जन जाती है बील जन जाती है कोल जन जाती है ऐसी 4556 जन जातियां है जो ज़िए नंगरों में नहीं रहती, आज दुरुभागे से हम उन सब को आधिर्शी कहते हैं, राम उन ज़न जाती के रूप में संबोधित करते हैं तो राम कह रहे हैं कि यह जो 4556 किसम की ज़न जातियां हैं, इनका राक्षसों से क्या लेना देना है? तो विश्वा मित्र समझाते हैं कि राक्षस इनी को परिशान करते हैं इनके घर लूट लेते हैं इनकी संपत्ति लूट लेते हैं इनके घर की बेटियों को ले जाते हैं इनकी पत्नियों का शील हरन कर देते हैं उनकी बेज़ज़ती करते हैं उनका सम्मान खतम कर देते हैं और घरों में आग लगा देते हैं इनके घरों से पकड़े हुए लोगों को दास बना कर कहीं बेच देते हैं राक्षस इस किसम के लोग हैं तो राम कहते हैं कि बस मेरा समाधान हो गया विश्वा मित्र पूछते हैं क्या तो कहते हैं, मैं इनी के बीच में जाऊंगा, चूंकि राक्षस इनको परेशान कर रहे हैं, चूंकि ये राक्षसों से पीडित हैं, चूंकि उनसे बहुत साल से शोषित हैं, चूंकि इनके सम्मान को राक्षसों ने बार बार तोड़ा है, इसलिए इनके मन में चिंगारी थ प्रश्वामित्र के देखो इन जंजातियों में कुछ जंजातियां ऐसी हैं जो लोहे के औजार बनाती हैं माने लोहारी का काम करते हैं तो राम ने का तब तो बहुत अच्छा है जो लोहारी जानते हैं वो अस्तर शस्तर भी बना सकते जिनको raw material पीट ना आता है कच्छे लोहे को पीट ना आता है वो शस्तरों का निर्मान भी कर लेंगे अस्तरों का भी निर्मान कर लेंगे अब बताओ दूसरे कौन है तो उन्होंने का दूसरी वो जंजातियां हैं कुमारी का काम करती है तो उनका फिर तो और काम बन गया मेरा तीसरी जंजातियां बैल गाड़ी बनाने का काम करती है चौती जंजातियां बास का काम करती है तो श्री राम जी कहते हैं कि ये जितने तरह की जंजातियां है चुकि सब कुछ न कुछ काम करते हैं इसलिए मेरी सेना इनी से बनेगी अब ये सेना युद्ध कैसे करेगी तो श्रीराम जी कहते हैं कि ये हर समय युद्ध नहीं करेगी ये सेना के सैनिक हर समय अपना काम करेंगे जब युद्ध का समय आएगा तो काम छोड़कर मैदान में लड़ेंगे तो विश्वा मित्र कहते हैं कि तब तो इनको विशेश प्रसिक्षन देना पड़ेगा तो राम ने का उसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ इनको विशेष प्रसक्षन देना है, वो मेरी जिम्मेदारी है तो इस तरह का संबाद करते करते सीमा खतम होती है और विश्वा मित्र के वन का जो स्थान है, वहां आके वो टिकते हैं आते ही बूठवेड हो जाती है, और वो वद करना शुरू करते हैं आप जानते हैं कि जो सबसे बड़ी राक्षसनी का बद किया है वो ताड़का है और उस ताड़का का बद करने में उनको सब समझ में आ जाता है कि ये राक्षसों की राज्य विवस्था कैसी है इनकी नीतियां कैसी है नियाय कैसे है कानून कैसे है आदी आदी तो राम और लक्षमन एक दूसरे से समबात करते हैं कि हम कुछ भी करेंगे इन राक्षसों का सफाया करेंगे क्योंकि ये धर्म के विरुद्ध हैं नियाय के विरुद्ध है तो लक्षमन जी पूछते हैं भाईया ये नियाय क्या होता है अनियाय क्या होता है तो जो सुन्दर परिभाशा उन्होंने दी है वो आज पांच लाग तेरे हजार साल के बाद भी उतनी ही सुन्दर है राम जी कह रहे हैं कि देखो जब कोई अपने स्वार्थ को छोड़ कर परिभाशा के लिए लड़ता है वो सब अन्याय होता है ये है राम की परिभाशा जो प्यक्ति स्वार्थ को चुड़ कर परमार्थ के लिए लड़ता है दूसरों की हिज़त बढ़ने के लिए लड़ता है दूसरों का सम्मान बढ़ने के लिए लड़ता है दूसरों की रोजी रोटी बचाने के लिए लड़ता है वो सबसे बड़ा न्याई है और जो दूसरों की परवाही नहीं करता सिर्फ अपने ही स्वार्थ में डूबा रहता है राम कहते हैं उससे ज़्यादा अन्याई दूसरा कोई नहीं है आज की समय में देख लें ये परिभाशा बिल्कुल सटीक बैठ दी आज कल्यूग आ गया है राम जी का यूग तो चला गया है पाँच लाग तेरे हजार साल से कुछ ज़्यादा समय बीत गया है आज भी यही दिखाई दे रहा है समाज में कि जो अपना स्वार्थ छोड़कर समाज के लिए समाजिक लोगों के लिए काम करे वही महत्मा गांदी होता है वही लोकमा नितिलक होता है वही बगत सिंग उदम सिंग होता है और उनी के सामने हम अपना सिर जुकाते है और जो सबकुछ परमार्थ छोड़कर स्वार्थ में डूबा रहता है वो भले हजारों करोड लोगों को या हजारों करोड की संपत्ती का मालिक हो समाज उसको भूल जाता है दस दिन भी याद नहीं करता हजारों करोड की संपत्ती के मालिकों का स्वर्गवास होता है मैं पिछले 20 साल से जब से मेरी समझ बनी है देख रहा हूँ माने करोड़ों रुपए का विग्यापन खर्च कर रहा है समाज उनको याद नहीं करता है महात्मा गांदी को याद करने के लिए कोई विग्यापन नहीं देना पड़ता है भगत सिंग को याद करने के लिए कोई विग्यापन नहीं लगता उधम सिंग को याद करने के लिए विज्या पर नहीं लगता तो राम जी बना कर गए ये परिभाषा हमारी नहीं है कि जो दूसरों के लिए लड़ रहा है उनके संगर्श में है तो वो तो न्याय की रास्ते पर है जो अपने स्वार्थ के लिए है वो तो अन्याय के रास्ते पर है तब वो बात चल रही है कि ये जो रावड है वो किस रास्ते पर है तो राम कह रहा है निश्चित रूप से अन्याय के रास्ते पर रावड अपने लड़ रहा है अपनी जाती के लिए लड़ रहा है इसके आगे कुछ नहीं तो वो तो अन्याय के रास्ते पर है ये राक्षा सब अन्याय के रास्ते पर है हम न्याय के रास्ते पर इसलिए हैं कि हम अपने स्वार्थ को छोड़कर अयोध्या से यहां आए हैं और यहां आने के बाद हम जीतेंगे इस युद्ध को ये मेरा विश्वास है लेकिन अपना राज कायम नहीं करेंगे ये पूरा राज इनी को सौप कर हम चुपचाप यहां से निकल जाएंगे तो लक्षमन करते हैं औरे मैं तो ये सोच के बैठा था कि ये पूरा किश्किंधा का राज ये हमारा होने वाला है ये जो किश्किंधा है ना वन का एक बड़ा छेतर है जिसका राजा काफी दिनों तक बाली रहा है उसके बाली के बाद सुग्रीव रहा है और बाली के पहले रावड वहां का राजा है मनि रावर की छेत्रका है तो वो कह रहा है लक्षमन मैं तो ये सोच के आया था कि हम इस राज्जी को जीत लेंगे राक्षसों से मुक्त कर लेंगे ये तो हमारे अयोध्या का अंग बनेगा तो कहते हैं लक्षमन तुम भी अन्याय की रास्ते पर जाना चाहते हो तो लक्षमन कह रहे हैं कि हमारे भारत में तो चक्रवर्ती समराट वही होता है जो दूसरों के राजे को जीत लेता है तो राम कहते हैं कि मैं चक्रवर्तित्तु की परिभाशा बदलना चाहता हूँ और एक नई परिभाशा गड़ना चाहता हूँ अब आप जरा देखिए इस बात को राम के पहले उनके वंश में जितने भी महान राजा हुए रगू हुए दिलीप हुए अज हुए इन सबी ने चक्रवर्तित्तु की परिभाशा बनाई है क्या कि किसी राज के लिए अगर वो लड़े जीत लिया तो राज उनके अधीन आया राज ने उनकी मातहती की और इस तरह से रगू चक्रवर्ति हुए आज ही चक्रवर्ति हुए दिलीप चक्रवर्ति हुए ये सब दशरत के पूरवज है दशरत के पिता पिता में ये सब है राम कहते हैं कि मैं अपने कुल में चक्रवर्तित्तु की परिभाशा बदलना चाहता हूँ और आज से नई परिभाशा गड़ना चाहता हूं कि हम राज्यों को जीतेंगे लेकिन अपने राज्य का अंग नहीं बनाएंगे इसी राज्य में से किसी को निकाल कर उसको राजा बना कर हम वापस अपने घर चले जाएंगे तो लक्षमन कह रहा है कि बहिया इनमें तो हैसियत नहीं है राजा होने की तो कह रहा है कि हम हैसियत पैदा करेंगे ये तो ठीक है कि इनमें हैसियत नहीं है लेकिन हम हैसियत पैदा करेंगे इनको ट्रेनिंग देंगे विचार की ट्रेनिंग, विचार का प्रसिक्षन अस्त्र शस्त्र का प्रसिक्षन राज्यनीती का प्रसिक्षन ये सब हम देंगे तो ये राज्य भी चलाने के काविल हो जाएंगे तो लक्षमन पूछ रहे हैं कि फिर ये कौन सा तंत्र बनेगा तो राम कह रहे हैं ये गणतंत्र बनेगा यही प्रजातंत्र बनेगा मुझे अब समझ में आता है कि प्रजातंत्र के मूल शायत शरी रामी है उनके पहले इस देश में प्रजातंत्र कहीं नहीं है प्रजातंत्र में आज जो परिभाशा चलती है ना लोगों का साशन लोगों के लिए लोगों के द्वारा और राम जी ने तो यही चिद्द कर दिया वन में गए है और छोटे छोटे राज जो राक्शसों के कबजे में हैं गोंड जाती के किसी एक इस्थानी व्यक्ति को राजा बना दिया भील जाती के किसी इस्थानी व्यक्ति को राजा बना दिया कोल जाती के किसी इस्थानी व्यक्ति को राजा बना दिया तो गोंडों का राज इस्थापित करा दिया भीलों का राज इस्थापित करा दिया कोलों का राज इस्थापित करा दिया और वो राज हजारों साल तक इस देश में चलता आया हजारों साल अगर आप गोंड जन जाती के लोगों के बीच में जाकर कोल जन जाती के लोगों के बीच में जाकर या भील जंजाती के लोगों के बीच में जाकर समबाद करें तो वो कहते हैं ये राज्यतोर राम का दिया हुआ है मैं पिछले चार-पांच बरशों में मद्ध और दक्षन भारत में रहने वाली ये जो जंजातियां है गोंड जंजाती सबसे जादा मद्ध भारत में है ये जो मद्ध प्रदेश का हिस्सा है थोड़ा महराश्क का और बहुत बड़ा आंध प्रदेश का यहां पर गोंड जंजातियों के लोग रहते है कोल जंजाती थोड़ा उससे नीचे है और भील काफी बड़े इलाके में इन तीनों जंजातियों के प्रमुकों के बीच में जाकर कई कई दिन रहा हूं और उनकी रामकता सुनी है वो हर बार रामकता की शुरुआत ही कहते हैं हे भगवान श्री राम ये राज आपका दिया हुआ है हम तो आपके सेवक है और जब कम रामा इन मैंने पढ़ा तो बिल्कुल बात समझ में आई वो लक्षमन को कह रहे हैं कि राजे हम जीतेंगे देंगे इनको वापस राजा इनी का होगा हमारा कोई व्यक्ति यहां राजा बनके नहीं बैठे तो राक्षसों से रावणों से राजे छीन कर बीलों को कोलों को और दूसरी जन्जातियों को राजा बनाते चले जाना ये राम ने चक्रवर्तित्तु की नई परिभाशा दी और इसलिए शायद वो आदर्श और मर्यादा पुर्शोत्तम माने गए हमारे यहां इसके पहले कभी ऐसा हुआ नहीं श्री राम जी के पहले का जो भी इतिहास भारत का पढ़ता पढ़ाता रहा है या जिसको भी थोड़ी समझ है वो ये है कि जिस भी राजा ने दूसरे को जीत लिया अपने मातरत उसने कर लिया लेकिन श्री राम कहते हैं कि जीता और उनी मेंसे किसी को राजा बनाया फिर ये कहानी का एक हिस्सा पूरा होता है बगवान श्री राम विश्वामित्र का यग्यक्षे से संपन करा के वापस निकलने को तैयारी होती है तो विश्वा मित्र कहते हैं कि देखो ईश्वर की एक इक इक्षा और है अभी एक तो हो गई बन में यग्य संपन हो गया बन के जो मालिक हैं उनको उनका राज्य मिल गया ईश्वर की एक इक्षा तो पूरी हुई अभी दूसरी बाकी है राम पूछते हैं वो क्या कि तुम्हारा विवा वो भी ईश्वर की इक्षा से ही निश्चत है तो राम जी पूछ रहा है विश्वा मित्र से कि आपने कहां देखा है मेरे विवा के लिए तो कहते हैं मैंने देखा है और तै भी कर लिया विवाह तुम्हारा वही होना है कौन है क्या है तो राजा जनक की कहानी उनको वो सुनाते है कि एक राजा जनक है उनकी एक पुत्री है जिसको उन्होंने उत्पन्न तो नहीं किया है लेकिन उसको पुत्री की तरह से पाला है तो राम पूछते हैं कि उन्होंने उत्पन नहीं किया है माने वो उनके कुल की नहीं है कि हाँ कुल की नहीं है तो कहां से मिली तो कहते हैं खेत में मिली है मिट्टी में मिली है खेत में मिली है तो उसके कुल का पता नहीं है किस कुल की है कौन उसका असली पिता है, कौन उसकी असली माता है पता नहीं है, खांदान का मालूम नहीं, कुल का मालूम नहीं और तुमारा विवाह वही होना है तो श्री राम कहते हैं कि पिता जी से पूछा है तो राम जी को विश्वामित्र कह रहे हैं कि पूछें न पूछें ये तो हरी की एक्षा है होना तो वही है तो राम पूछ रहे हैं कि क्या ईश्वर मेरे हाथों कोई दूसरा भी ऐसा काम कराना चाहता है तो कहते हैं हाँ जिस लड़की का कुल पता नहीं जिसके माबाप का पता नहीं जिसका असली खांदान क्या है उसका पता नहीं जब श्री राम तुम उससे शादी करोगे तब उसको जो प्रतिष्ठा मिलेगी तो एक दूसरी मरियादा बनेगी तो श्री राम कहते हैं कि अच्छा ठीक है आपको ऐसा ही लगता है कि इसमें भी कोई मरियादा बन रही है मैं सहर्श तयार तो लक्षमन कहते है सोच लो भाईया दूसरा मौका नहीं मिलेगा तो विश्वा मित्र मुसकराते हुए कहते हैं क्यों नहीं मिलेगा तुमारे पिता ने तो तीन तीन शादियां की है तुम चाहो तो दूसरी कर लेना तीसरी भी कर लेना तो श्री राम कहते हैं हाँ लेकिन पिता से वो गलती हुई है तो विश्वा मित्र कहते हैं तुम मानते हो यह गलती हुई है कि हाँ ये गल्ती हुई है तो तुम अगर मानते हो ये गल्ती हुई है कि कोशल लिया ही तुमारी मा नहीं है केकई भी है सुमित्रा भी है और तुम ये भी मानते हो कि तुमारे पिता ने तीन शादियां करके गल्ती की है तो फिर ये कैसे है ये तो द्वंद है तो उन्होंने कहा कि शादिया कर ली है तो मैंने उनको मा मान लिया है लेकिन मेरा मन कहता है कि पिता ने ये गलती की है तो फिर विश्वामित्र कहते है कि तुमारे पिता ने कोई गलती नहीं की है तुम्हारे जो दादा पर दादा थे उन्हों ने भी यही किया है और राम का जो वंश है जिसको रगुवंश कहते हैं रगुवंश के सभी राजाओं ने एक से ज़्यादा शादियां की है अर्थात सभी के पास एक से ज़्यादा पत्नियां है तब राम कहते हैं कि गुरुदेव मैं आपके सामने संकल्ब करता हूँ कि मैं दूसरी मर्यादा एक पत्नी वरत की सिद्ड करके रहूंगा तो वो पूछते हैं कैसे क्यों तो वो कहते हैं कि मैंने अपने महल में देखा है कोशल्या दशरत की पहली पत्नी है जैसे ही दूसरी आई तो कौशल्या के प्रती दश्रत में उपेक्षा भाव आया और तीसरी आई तो कौशल्या और सुमित्रा के प्रती उपेक्षा भाव आया और केकई के प्रती समर्पण भाव आया और उसी समर्पण भाव का परिणाम है कि हमारे महल में बहुत कुछ ऐसा हुआ जो होने लायक नहीं है तो दशरत कहते हैं, राम तुम समय से पहले परिपक को हो चुके हो तो वो कहते हैं कि गुरुदेव, मैं परिपक को हुआ हूँ इतना मुझे नहीं मालूम लेकिन ईश्वर मुझसे बहुत कुछ कहलवाता है मुझे कई बार मालूम नहीं होता मैं क्या कह जाता हूँ तब श्री राम को लक्षमन जी कह रहे है कि अगर ये बगवान राम या श्री राम या मेरे भाई अगर एक पत्नी व्रत का संकल्प लेते हैं तो मैं आजीवन इनके चरणों की बंदना करूँगा आजीवन इनके चरणों की बंदना करूँगा और मैं ये कहूँगा जोर जोर कर कि मेरे भाई के चरण मेरे पिता के चरण से ज़्यादा पवित्र है और लक्षमन को कहते हैं राम डाटते हुए कि देख दशरत पिता है तो लक्षमन उत्तर दे रहे है कि भले वो मेरे पिता है लेकिन चरित्र में उतने उचे नहीं है जितने आप है और लक्षमन कह रहे है कि कोई कितना भी महान राजा हो कोई कितना ही महान सेना पती हो कोई कितना ही महान करोड़ पती हो कोई कितना ही महान विद्वान हो अगर उसका चरित्र नहीं है तो वो कुछ भी नहीं है तो राम को वो कह रहा है कि भारत की भारतियता तो चरित्र पर जाती है बाकी सब चीजें गौड़ हो जाती है मैं देख रहा हूँ कि अगर आप एक पत्मी वृत का संकल्प ले रहे हैं तो आप चरित्र की किसी उंचाई की इस्थापना करने जा रहे हैं इसलिए आज से मैं आपके चरंगी बंदना करने का संकल्प लेता हूँ तो विश्वामित्र को कहते हैं कि पिता जी के पास संदेश भेज दीजे आप जहां कहते हैं मैं विभा करने को तैयार हूँ विश्वा मित्र कहते हैं एक बार देख तो लो सीता को तो राम कहते हैं देखना क्या है तैय हो गया ना कि वो बिना किसी कुल की है उसका कोई खांदान नहीं है उसके पिता का पता नहीं, माता का पता नहीं जनक ने उसको पाला है लेकिन उसके असली माबाप का पता नहीं है मेरी धरम पत्नी बनेगी, भर्या बनेगी तो सब कुछ उसका इस्थिती, इस्पष्ट हो जाएगी मैं मानता हूँ कि समाज के लिए कोई आदर्श ही बनेगा तो विश्वामित्र कहते हैं तुमारे पिता को अगर सूचना मिलेगी तो ये विवाह नहीं होने देंगे तो कहते हैं जनक से उनकी पुरानी दुश्मनी है और आप जानते हैं दश्रत और जनक में दुश्मनी है और एक दिन की नहीं है कई पीडियों की है तो राम कहते है तब तो और अच्छा है ये दुश्मनी का अध्याई ही खतम हो जाएगा दोस्ती शुरू हो जाएगा तो कह रहे हैं तुम्हे ऐसा क्यों लगता है दुश्मनी खतम कर लेनी चाहिए तो कहते हैं रावण का संगहार करना है तो राजा जनक भी चाहिए दश्रत भी चाहिए और बाकी सब चाहिए और रावण का अकेले का संगहार नहीं करना है उसकी प्रशाशनिक व्यवस्था उसकी राजनीती का संगार करना है क्योंकि वो स्वार्थादारित है हमें पर्मार्थादाति राजनीती की स्थापना करने है तो श्रीव विश्वामित्र कहते हैं चलो भाई अब जैसी तुम्हारी एक्षा तुम्हारे पिता को बिना बताए चलते हैं अब पहुँच जाते हैं राजा जनक के दरवार में राजा जनक में कहा है कि भाई मेरी पुत्री का विभाद मैं तै नहीं करूँगा मेरी पुत्री तै करें और क्यों करेगी क्योंकि वो स्वयम बरा है अपने वर को स्वयम चुनेगी क्यों चुनेगी तो राजा जनक कहते हैं कि उसमें बहुत सारे सदगुण है और उनी सदगुणों के आधार पर मैं कहता हूँ कि वो स्वयम वरा है मैं तै नहीं करूँगा तो ठीक है राजा जनक को कहते हैं विश्वा मित्र के आप तै कर लो, आपकी पुत्री को पूछ लो तो वो जो धनुष की कहानी है, वो सीता जी की कहानी है असल में, कंब रामाइन में सीता जी ने कहा है कि ठीक है ये जो बड़ा धनुष रखा है, जो तोड़ दे, मैं तै कर लूँगे तो बड़े-बड़े राजा महराजा आये हैं, कोई तोड़ पाया नहीं है, और राम जी ने जाके उसको तोड़ दिया है तो सीता जी ने उनको अपना पती मान लिया है अब वो सीता जी को लेके घर वापस आते हैं तो दश्रत बहुत परिशान हो जाते हैं कि बिना मुझे बताए इस तरह से विवा हुआ है तो राम कहते हैं जो कुछ हुआ है इश्वर की इक्षा से हुआ है उसमें ना आपकी चलेगी ना मेरी चलेगी अभी जो इश्वर की इक्षा है वो ही करना है और फिर थोड़े दिन उनका समय बीटता है और उसके बाद अचानक से वो घटना घटित होती है कि केकई दश्रत से कहती है कि अब मुझे वो वर मांगने का समय आया जो कभी आपने तै किया था मेरा पुत्र गदी का दिकारी बने ये मेरी अभीश्ट इक्षा है अब आप इसके लिए राम को बन भेजो और मेरे दश्रत वो बरत को गदी दिलाओ तो दश्रत तो परेशान होते है लेकिन राम को जब पता चलता है तो सहर्श सुईकार करते है और वो फिर दश्रत से कहते है कि इसमें भी इश्वर की कोई इक्षा है माने हर बार राम जी इश्वर के प्रती अपनी भक्ती ऐसे दिखाते है आस्थावान व्यक्ति कैसा होता है जो हर चीज में यिश्वर की एकशा को देख लेता है लक्षमन को बहुत गलत लगता है लक्षमन विद्रोह करने के लिए तैयार है अपने बाप के खिलाफ बगावत करने के लिए तैयार है ऐसा कैसे हो सकता है आपका अधिकार है आप सबसे बड़े हैं पर आपको ही बैठना है राज्या आपको चलाना है नीदियां आपको आती है न्याय अन्याय आप समझते है भरत को तो कुछ समझ भी नहीं है वो जिन्दगी पर नन्याल में रहा है सुखों ही सुखों में पला है उसने दुख कभी देखा नहीं है आपने तो दुख का भी अनुभव किया है मैंने थोड़ा किया या आपने ज़्यादा किया इसलिए राजा बनने का अधिकारी तो आप ही है तो राम कहते हैं नहीं अभी राजा बनकर अगर मैं यहां बैठ गया तो इससे भी बड़े कुछ काम होने वाले हैं इसलिए बन गमन तो जाना है तो बन गम जाने का तै होता है और फिर उनके साथ उनकी भारिया धरम, पत्मी, सीता और फिर लक्षमन भी जाते है और वही कहानी फिर दोहराई जाती है राजा दश्रत कहरें कि तुम बन जा रहे हैं तो दास दासियों को लेके जाओ राम कहते हैं नहीं तुम बन जा रहे हो तो घोड़े हाती लेके जाओ नहीं तुम बन जा रहे हो तो धनसमपत्ती लेके जाओ नहीं तुम बन जा रहे हो तो अस्तुसरस्तर लेके जाओ नहीं मैं जहां जाओंगा وَحِن سेना बनाओंगा وَحِن के संसादynnوں से रहूंगा मुझे एक साधरन व्यक्ति का जीवन बिताना है और मैं जब साधरन व्यक्तियों के बीच में साधरन बनकर रहूंगा तो उनमें जदा प्रेरणा पेला होगी और शायद वो अपना लक्ष हासल कर सके एक राजा की हैसियस से जाओंगा तो मेरे और उनके बीच में दूरी रहेगी ये दूरी अगर पट नहीं पाई तो जो हासिल करना है वो मिले गाने और चौदे वर्ष का जो उनका बनवास है वो सब आप जानते हैं जगे जगे जाना, कंदमूल खाना वहीं कुटिया बना के रहना वहीं के संसादनों से जीवन चलाना सुख में रहना, दुख में रहना अलग-अलग तरीके से जीवन बिताते हुए राक्षसों का संगार करते हुए और जन जातियों का राज्य स्थापित कराते हुए वो अंत में पहुँचते हैं, जब उनकी पत्नी कापरण होता है, रावड उठा की ले जाता है, फिर युद्ध का अनाद होता है, और युद्ध होता है, युद्ध में राम विजई होते हैं, रावड हारता है, रावड हारता है तो उसके बाद विविशन को राजा बनाते ह तो भीविशन खुद हैरान है कि ये मुझे राजा बना रहे है वो अब तक सोच के बैठा था कि राम राजा बनेंगे तो राम कह रहे हैं कि मेरी आज तक की परंपरा नहीं है जिस राज्य को जीता वहां मैं राजा बना ये हुआ नहीं मैंने उसी राज्य के नागरिकों को राजा बनाया तब बिविशन पूछ लेते हैं मुझे एक जिग्या सा है क्या है कि आपने बाली का संगहर किया था और सुग्रीव को राजा बनाया था आपके यहाँ अन्याय तो नहीं है अधर्म भी नहीं है तो ये वाली का बद नियाय था तो राम पूछ रहे हैं एकने दिन बाद क्यों पूछ रहे हो तू अभी तो सब कहानी खतम हो गई तो वो कह रहे हैं कि अभी तक हिम्मत नहीं पड़ी पूछने के क्यों नहीं पड़ी तो वो कह रहे हैं कि सुग्रीव आपका सहे होगी है और उसके सामने मैं ये पूछू हूँ तो मुश्किल हो जाएगी हो सकता है आपके और सुग्रीव के बीच में मनवेद हो जाएं मतवेद हो जाएं हमारा लक्षिरावर को खतम करना था वो आपको पहले पूरा करना था आप प्रशन पूछ रहा हूँ तो राम कहते हैं कि देखो बाली अधर्मी ही था धर्मी नहीं था कैसे अधर्मी था तब वो सुग्रीव को कहते हैं कि कहानी सुनाओ बाली क्या क्या किया था उसने तुमारे साथ तो सुग्रीव कहता है कि मैं और बाली दोनों सगे भाई थे और बाली हर समय मेरा अपमान करता था बार बार मेरी पत्नी का अपमान करता था मेरा और मेरी पत्नी का अपमान करना इतना ही नहीं राज्य के विद्वानों की पत्नियों का और पत्नियों का भी वखमान करता रहता था रावड के जैसा बनने की कोशिश करता रहता था जैसा शोशन रावड करता है वैसा ही उसके मन में था ये सब कहानी जब वो सुनते हैं सुग्रीव के मूँ से तब विवीशन समझते हैं हाँ बात तो आपकी सही वो अधरमी ही था तो राम ने कहा कि मैंने उसको मारने का संकल्ब किया था लेकिन बाली के लिए नहीं सुग्रीव के लिए अगर सुग्रीव को राजा बनाना है तो बाली को हटाना बहुत आवश्यक था और बाली को नहीं हटाता तो वो सुग्रीव को मार डालता और सुग्रीव अगर मर जाता तो हनुमान की रहने का इस्थान नहीं रहता किशकिंदा में और हनुमान तो भगवान के बेजे हुए कोई दूत हैं जिनके हाथों कोई बड़े काम इस देश में होने वाले हैं इसलिए इनका बचना बहुत जरूरी था आपको मालूम है किशकिंदा राजी का जो मालिक था बाली उसने एलान कर दिया कि मैं इन मेंसे किसी को नहीं रहने दूँगा ना सुग्रीव को ना हनुमान को ना नल और नील को तो राम कहते हैं ये नल नील भी भगवान के भेजे हुए हैं इनके हाथों कोई विशेश काम होना था आप जानते हैं बाली के हाथों अगर ये मारे गए होते तो भारत में बहुत सारा इतिहास लिखने से भारत बंचित हो गया होता हनुमान के बारे में अगर ये हम कभी कल्पना करें कि बाली ने उनको मरवा दिया होता तो हनुमान का जो सबसे बड़ा हमारे देश के और लोगों के सामने चरित राता है वो ये कि वो भारत के नागरिकों को भारत की जड़ी बूटियों से परचित कराने वाले आदी वैदे क्योंकि मालूमी नहीं था भगवान श्री राम को कि लक्षमन को अचेत आया वस्था आई है मूर्चा हुई है तो कौन सी जड़ी बूटी लगेगे थी वैदे शुषेंड थे उन्होंने हनुमान जी को समझाया कि वहाँ वहाँ जाओ वहाँ से कुछ लियाओ तो हनुमान जी ने का हो सकता एक दो जड़ी बूटी से काम नचले तो पूरा परवती उठा के लाए और उन जड़ी बूटीों का परचे श्री राम को कराया लक्षमन को कराया और पूरी सेना को कराया तो राम कहते हैं कि ये काम बंचित हो जाता नल नील का पूछा तो ये नल नील तो अद्बूत हैं दोनों क्या किया है नल नील ने राम के साथ रहके नल नील ने सबसे बड़ा काम किया है कि राम की सेना को रावड के राज़े में पहुँचाने के लिए पुल बनाया है अब तक तो हम सब ये मानते थे कि ये रामचंद्र जी की सेना जो रावड के राज़ में पहुंची उसके लिए कोई पुल बना तो बना होगा हमारे दिमाग में नहीं बैठता था कलपना नहीं आती थी लेकिन अब अमरीका की सबसे बड़ी वेग्यानिक संस्था नासा में उस पुल के चित्र निकाल कर जब सबको दिखाए और उसकी कारबन डेटिंग हुई तो पता चला कि वो पुल पांच लाग तेरे हजार और कुछ सो वर्ष पुराना है और भगवान श्री राम का रावड से युद्द भी उतना ही पुराना है तो सिद्ध हो गया कि ये पुल उनके समय में बनाए और श्री राम भीविशन को कह रहे है कि देखो मुझे नहीं आता पुल कैसे बनाया जाता है ये नल नील दोनों जानते है माने आज की भाशा में कहूं तो नल और नील दोनों कंस्ट्रक्शन के बहुत बड़े इंजीनियर जो पुल बनाया और पुल भी कैसा बनाया पत्थरों का पुल समुद्र के बीच में कभी कल्पना काम न करे किसी की ऐसा अब समुद्र में पत्थरों को डुबोना तो नाओं पे पत्थरों को रखना और नाओं में किसी तीर को मारके उसको डुबो देना ये काम वो कर रहे हैं भगवान शिरी राम के साथ तो पत्थरों को डुबोते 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 फिर एक मुझाई तक लाए है फिर कंस्रक्शन हुआ है और उस पुल का कंस्रक्शन पत्थर और पत्थर को जोडने वाले चूने के साथ इतना मजबूत बन गया है कि आज तक वो सुरक्षित है पांच लाग तेरे हजार साल पुराना पुल सुरक्षित है जो कभी भारत में नल नील ने भगवान श्री राम के लिए बनाया और अब अमरीका के वैग्यानिक मानते हैं कि हाँ भारत का साइंस और टेक्नोलजी कोई बहुत उंची चीज रही होगे नहीं तो कैसे संबब है पत्तरों से समुद्र के भीच में पुल बनाना नदी पे पुल बनाना तो समझ में आता है क्योंकि नदी की गहराई निश्चित होती है समुद्र की गहराई ही निश्चित नहीं है कभी कहाँ पर सौ किलो मीटर गहरा हो सकता है कभी कहाँ पर चालिस किलो मीटर कभी कहाँ पर दो सौ किलो मीटर गहरा हो सकता इतने गहरे समुद्र में पुल बांग दिया और वो पुल के फोटोग्राफ्स मैंने देखे मेरे पास मेरे कंप्यूटर में वो पड़े हुए हैं बहुत अच्छे से फीड किये हुए हैं कभी मौका मिला तो LCD प्रोजेक्टर की मदद से आपको दिखाऊंगा कि कैसे एक पत्थर को दूसरे से जोडा गया है उसके अंदर के जो चित्र निकाले हैं न पुल के पत्थरों को एक दूसरे से जोडा है बीच में चूना लगा के लेकिन पत्थर खिसक न जाएं तो लोहे की कील लगी हुई हैं दोनों तरफ जोडने के ये विज्ञान उस समय था हमारे देश के और पुल को उपर से जब देखते हैं न सेटलाइट से उसके सारे पिक्चर निकाले गए हैं शायद देनिक भासकर अकवार में छपवी चुके हैं कोई मुझे कल बता रहा था मेरे पास तो उसके औरीजनल फोटोग्रेफ्स है तो वो फोटोग्रेफ्स जब उपर से हम देखते हैं न तो पुल साफ बिखाई देता है कि वो ऐसे जैट शेप में बना हुआ है स्ट्रेट लाइन नहीं है एक रेखिये रेखा में पुल नहीं है ऐसे है फिर ऐसे है फिर ऐसे है फिर ऐसे है फिर ऐसे है बहुत दिन में सोचता रहा कि ऐसा पुल नल नील ने कैसे बनाया और क्यों बनाया क्यों बनाया जरूरत क्या थी जैसे आजकर डेम बनाते है न डेम एक तरह का पुल होता है तो सीधी लाइन में बना दिया तो शायद भारत की तकनीकी नहीं है कि सीधी लाइन में पुल बनाया जाए ये यूरोप की टेक्नॉलोजी है कि वहाँ पुल बनाने का काम जो शुरू हुआ है यूरोप में 18 शताब्दी से वो सीधी रेखा में है बारत में शायद हो नहीं सकता समुद्र में तो बिल्कुल असमभव है क्योंकि एक रेखी अपुल अगर होगा लीनियर होगा एक ही लाइन में होगा तो उस पर पानी का दबाव सबसे ज़्यादा पड़ेगा क्योंकि समतल चीज होती है ना उस पर दबाव ज़्यादा होता है पानी का दबाव ज़्यादा आएगा तो तूट जाएगा तो पांच लाग तेरे हजार साल थोड़ी टिक पाएगा तो नल नील की अकल देखो कि जो दबाव पानी का पड़े उसको एक दूसरे पर डिस्ट्रिब्यूट कर दो एक ही इस्थान पर पूरा दबाव ना पड़े इसलिए उसको Z-Shift दे दिया और आज के जमाने के जो हाईट्रोलिक्स के बड़े वैग्यानिक है जो जल वैग्यान के बड़े वैग्यानिक है उनसे मैं कहता हूँ कि जरा इस डिजाइन की कलपना करो तो वो एक ही शब्द कहते हैं अद्भुद वो ये कहते हैं कि पांच लाग तेरे हजार साल पहले कोई दो व्यक्ति ऐसे हुए जिनको ये कलपना थी इसका माने कोई बहुत बड़े वैग्यानिक रहे होंगे तब ही ये हो सकता है साधरन लोगों के दिमाग में ये कलपना नहीं आ सकती कि पानी के प्रेशर को बराबर डिस्ट्रिब्यूट करना है और उसमें शेप जैड का देना है ताकि वो ज्यादा दिन सुरक्षित रहे पहले जब हम चर्चा करते थे हमारे कुछ आधुनिक पढ़े लिखे मित्रों के साथ तो ये कहते थे कि भारत बहुत महान था सुना है लेकिन इसकी महानता क्या थी वो अब दिखाई देती है ये महानता था पांच लाग तेरे हजार साल पहले इस तरह के पुल का डिजाइन कर देना और वो इतने साल तक लगातार टिके रहना उसके बीच में कहीं क्रैक भी नहीं है जो सेटलाइट ने फोटो निकाले है ना इमेज कहीं भी क्रैक नहीं है अब वो तो भला हो हमारे दक्षिन भारत की वो जैललिता का जिसने अभी जित पकड़ ली थी कि इस पुल को तोड़ ही देना है क्योंकि ये चिन्मई के रास्ते आने वाले बड़े जहाजों को रुकावट पैदा करता है उसके खिलाफ एक बड़ा अभियान चला अच्छा हुआ जैललिता अपने पद से निकल गई तो वो पुल बच गया नहीं तो वो तोड़ने की तैयारी में थी तो नेता कैसे हैं हमारे इससे अंदाजा लगा लो राम के जमाने में कितनी मेहनत से बनाओगा उसका अंदाजा लगा लो इस तरह की क्वालिटी उस समय के काम है और फिर अब समझ में आता है कि अगर ये पुल सकते था तो सब कुछ सकते रहा हो अब तक हमारे देश में कुछ ऐसे इतिहास कार हुए हैं जो वामपंती मानते हैं अपने को लेफ्टिस्ट मानते हैं वो मानते ही नहीं है कि भगवान राम की कहानी कोई सत्य है वो ये कहते हैं ये हाइपोथिसिस है हाइपोथिसिस माने कल्पना में गड़ी गई हाँ अभ पूरी ये जो पुल का हो जाना और उसके समय का वही निकल के आना जो राम का समय है अब ये सिद्ध कर देता है कि ये सकते हैं इसमें कालपनिक्ता कुछ नहीं और अगर इसी विशय पर आगे हम खोज करें तो बहुत कुछ ऐसा निकल आएगा क्योंकि वैग्यानिकों ने जाने के बाद और आज तक बीसियों पचासियों सुनामी आए हो और ये नीचे जाता गया जाता गया जाता गया और आज चालीस पचास किलो मीटर नीचे इस्तिर हो गया और वो पुल अकेला ही नहीं गया होगा हो सकता है लंका चली गई हो उसके साथ पूरी की पूरी नी नीचे तो हो सकता है लंका भी चली गई हो क्योंकि सुनामी आने के पहले तो मेरी भी कलपना काम नहीं करती थी यह नीचे गई कैसे होगी लेकिन जो सुनामी में मैंने मेरी आखों से देखा है 20-20 मंजल बिल्डिंग नीचे चली गई है तो यह भी चला गया होगा और पता न निकल आएगा क्योंकि यह पुल अकेले में नहीं इस पुल की कई विशेष्टा है नल और नील को राम पूछ रहे हैं कम रामाइन में कि तुमने पुल निर्मान की जो डिजाइन बनाई है जरा मुझे दिखाओ तो नल नील कहते हैं कि डिजाइन हमने जो बनाई है वो हम इधर नहीं आ पाएगे तो राम पूछते हैं इसमें क्या ऐसी खास बात है दुश्मन की सेना नहीं आ पाएगी हमारी चली जाएगी तो ऐह कहते हैं अपनी सेना में ज़्यादा तर बंदर है और बंदर वजन में बहुत हलके होते हैं और इनके शरीर का सारा वजन पैरों पे नहीं आता है चार पैरों पे आता है वो डिस्ट्रिब्यूट हो जाता है इसलिए इनका जाना तो आसान है और रावर की सेना में सब दो पाए हैं हमारी सेना में सब चार पाए हैser तो यह जो चार पाए है इनका चला जाना बहुत आसान है यह दो पाए अगर आये तो यह पुल्दू देगा उनको यह पका है हमने ऐसी डिजाइन किये इतना इतना माईक्रो लेवल का केलकुलेशन करके डिजाइन किये मैं इंजिनिरिंग का विद्यारती हूं इसलिए इस बात को समझ सकता हूं कि चार पायों का जो वजन होता है वो जब डिस्ट्रिब्यूट होता है और दो पायों का जो वजन होता है जब डिस्ट्रिब्यूट होता है तो धरती पर भार दो पाय का जादा होता है चार पाय का बहुत कम होता है और बंदर दुनिया में अद्वुत चार पाया है जिसका वजन सबसे कम पड़ता है बंदर के अलावा जितने चार पाये हैं जैसे शेर है चीता है बबर शेर है बालू है इनका वजन बहुत बहुत है कई गुना जादा है तो आप कहेंगे बंदर का साइज भी तो कम है बंदर के साइज के जितने चार पाए हैं उनका भी वजन धर्थी पे बहुत पड़ता है बंदर अकेले का नहीं पड़ता क्यों कि वो पूरा पंजा कभी रखता ही नहीं है उंगलियों की पोरों से जंप लगाता है कहीं से कूदेगा उंगलियां टिकाएगा पूरा पंजा नहीं रखता ऐसे टिकाएगा फिर तुरन जंप कर देगा और उसमें लगातार छंबता है जंप करते रहने की तो वो कह रहे हैं कि हमारी सेना में तो ये बंदर बानर जादा है आप चिंता मत करो ये पार जाएंगे लेकिन उधर से वो आए डूब जाएंगे ऐसी डिजाइन उबने तैयार की फिर पूछ रहे हैं दूसरी विशेष्टा बताओ इसकी तो दूसरी विशेष्टा ये है कि अगर ये पुल बनेगा तो जब तक आप नहीं कहेंगे तब तक ये तूटेगा ना तो कह रहे हैं मेरे कहने से मतलब उन्होंने का आपके जो बाण है ना उनमें एक ही बाण ऐसा है जो तो इसको तोड़ में की शक्ती रखता बाकी ये किसी से तूटने वाला नहीं है वो जब तक आप नहीं चलाएंगे ये तूटने वाला नहीं है तो पूछ रहे हैं क्यों तुरुन का हमने जो केमीकल लगाया है इसमें वो ये कैलकूलेशन करके लगाया है जिए असका reaction राम के बारण से ही हो बागी किसी बारण से नहीं तो खोज कर ऐसा chemical लाए और आप जानते हैं कि बारण के सामने जो तीर पी नोक होती है उसमें chemical लगा की चलाए जाते है तो उनको मालू में नल लील को के राम के बार में किस तरह के chemical है तो पुल में कौन से chemical इस्तेमाल करने है कौन से नहीं करने है किसको छोड़ देना है किसको रक लेना है इस calculation से पुल है फिर वो कहते हैं कि हाँ हम इस पुल से जाएंगे और वापस जब आएंगे तो ये कितने दिन टिकने वाला है तो उनका जब तक आप चाहें तब तक आप अगर चाहेंगे तो हम लोटते ही इसको नाश कर देंगे आप चाहेंगे तो थोड़े दिन टिकेगा आप विविशन को बोल के जाओ और वो बान इसको देके जाओ जब इसको मन आए वो चला दे वो तूट जाए गा इस तरह की विशेष्टाओं वाला पुल बना कर वो गए हैं लंका में और मार कर लावन को लोटे हैं लोटने के बाद भीविशन को कई बात कहके जा रहे हैं उन में से एक है कि ये तुम्हारी एक्षा है इसको चाहो तो रखो चाहो तोड़ देना बान मेरा ये है जब चाहो तो इसको मेरा इसमरण करके छोड़ देना अब इससे बड़ी महत्तो की बात राम जीर जो लक्षमन को सौरी बिविशन को कह रहे हैं, राजा बना दिया उसको, उसको गद्धी सौंप दिया, अब विदा ले रहे हैं तो बिविशन पूछ रहा है कि इसको चलाओं कैसे राजी को, ये तो सिखा दो मुझे, ये तो बता दो, तो बगवान राम एकी बात कहते हैं कि देखो, अभी मैंने स इसी समस्या का समाधान नहीं होगा ट्रांसफर अफ पॉवर हुआ है रावड की सक्ता बिविशन को मिली है लेकिन रावड का राज वैसे का वैसा ही है इसके मंतरी, इसके महामंतरी, इसके अमात, इसके महामात, इसके खजांची, इसके अधिकारी, इसकी सेना, इसका सेनापती ये सब वैसे के वैसे ही हैं, अगर तुम चाहो तो इनको बदलो, तो तुम्हारे राज्य की समस्याएं हल होंगी जो तुमने इन प्रसाशनिक व्यवस्थाओं को नहीं बदला तो एक भी समस्या का समाधान नहीं होगा और मैं ये कह सकता हूँ कि समस्याएं बढ़ेंगी तो वो पूछ रहा है कि ये आप कैसे कह रहे हैं तो उनका देखो रावण नहीं अपना राज इस्थापित किया उसके आधार पर अधर्म को धर्म बनाया और जितने अधार में काइदे कानून थे वो सभी धर्म के लवादे में उड़ाकर उसने इस्थापित करा दिया अब यही काइदे कानून अगर चलेंगे तो तुमारे पास सत्ता आने का भी लाब नहीं मिलेगा प्रजा को तुम मजा कर सकते हो प्रजा वैसे ही दुखी रहेगी तुम तै करो तुम्हें प्रजा का राजा होना है या गद्धी का राजा हो तो भीवीशन के रहा है कि मैं तो प्रजा का राजा होना चाहता हूँ तो राम उनको कह रहे है कि सबसे पहला काम करो कि रावर के बनाए हुए काइदे, कानून और नियम सब खतम करो जला दो उनको, नए नियम काइदे बनाओ और ऐसे नियम काइदे बनाओ जो सनातन सत्य पर आधारित हो ऐसा सत्य नहीं जो आज है और कल बदल जाए ऐसा सत्य जो हजारों साल पहले था हजारों साल रहे और राम कहते हैं कि किसी भी राज्य की सत्ता का हस्तांतरन मात्रो हो और राज्य की व्यवस्था ना बदले तो उस देश की उस राज्य की कोई समस्या का समाधान नहीं होता अब भारत की समस्याओं को मैं यहीं देखता हूँ अब श्री राम जी की ही बात करें 15 अगस्त 1947 को इस भारत में भी सत्ता का ही हस्तांतरन हुआ इतना ही तो हुआ कि माउंट बेटन के हाथ में से सत्ता हमारे देश के पहले प्रधानवंतरी पंडे जवारलाल नहरू के हाथ में आई बाकी क्या बदला अंग्रेजों ने भारत का लूट मार करने के लिए 34,735 कानून बनाए वो सब के सब भारत की आजादी के बाद भी चल रहे हैं तो श्री राम जी के शब्दों के अनुसार भारत की किसी समस्या का समादान नहीं होगा क्योंकि व्यवस्था वोई है जो रावड के समय थी रावड का समय माने अंग्रेजों का राजी वो रावड का ही राजी था एक भी कानून नहीं बदला अंग्रेज माने रावड मैं अभी बिल्कुल इस पश्ट कह रहा हूँ रावड और अंग्रेजों में कोई अंतर नहीं था तो रावणों ने या अंग्रेजों ने जो कानून बनाये CRPC, IPC, CPC वो सब के सब वैसे के वैसे ही अंग्रेजों ने कानून बनाया Indian Police Act वो वैसे का वैसे ही अंग्रेजों ने कानून बनाया Indian Civil Services Act वो वैसे का वैसे ही Land Revenue Act वो वैसे का वैसा ही Land Acquisition Act वो वैसे का वैसा ही Indian Citizenship Act वैसे का वैसा ही तो अंग्रेजों के बनाए गए 34,735 कानून केंदरिस्तर पर और अंग्रेजों के बनाए हुए राजिस्तर के हजारों हजारों कानून वो सब के सब वैसे ही चल रहे है इसलिए भारत की कोई भी समस्या का समाधान आजादी मिलने के साथ साल बात भी नहीं हो रहा है गरीबी आजादी के साल में जितनी थी उससे बढ़ी है कम नहीं हुई 1947 में हम आजाद हुए तो भारत में 4 करोड लोग गरीबी की रेखा के नीचे थे अब सन 2006 में 40 करोड लोग गरीबी की रेखा के नीचे है अब आप कोगे जी जन संख्या बढ़ गई जन संख्या तो बहुत थोड़ी बढ़ी 1947 में हम 34 करोड थे अब हम 108 करोड हो गए जन संक्या साड़े 3 गुनी बढ़ी है गरीबी 10 गुनी बढ़ी है आजादी के साल में हमारे देश में बेरोजगारों की संक्या 2 करोड थी अब 2006 में 20 करोड हुई है तो बेरोजगारी भी बढ़ी है गरीबी भी बढ़ी है आजादी के साल में जितना ब्रष्टा चार था उससे हजारों गुना जादा ब्रष्टा चार अभी बढ़ा है ये हम सब मानते हैं आजादी के साल में जितनी महगाई थी उससे हजारों गुनी जादा महगाई अभी बढ़ी है आजादी के साल के कुछ आंकड़े बताता हूँ आजादी के साल में एक रुपए में पचास किलो गेहूं मिलता था आज पचास किलो गेहूं तीन सो रुपए में मिलेगा या साड़े तीन सो रुपए में आजादी के साल में एक रुपए में दो किलो शुद गाई का घी मिलता था आज दो किलो शुद गाई का घी डूमने जाओ तो साथ आठ सो रुपए से नीचे नहीं मिलेगा मिलावट वाला चार सो रुपए में मिल जाएगा आजादी के साल में किसी के घर में 2-4 रुपया एकठा हो जाए तो सोना खरीद लेते थे अभी 10 ग्राम सोना खरीदने के लिए कम से कम 10,000 रुपया हो तब कल पना हो सकती आजादी के साल में किसी सरकारी करमचारी की पगार 20 रुपय होती थी ना तो 10-12 रुपए में घर का खर्च चलता था महीने का, 8 रुपए बचा लेता था फरी बे, और सुखी रहता था, अब आजादी के 50-60 साल के बाद 10,000 रुपए महीने की पगार अगर मिल जाए, तो भी उसका घर खर्च नहीं चलता, महगाई बहुत बड़ी, गरीबी बहुत बेरोजगारी बहुत बड़ी, रश्टा चार बहुत बड़ा, और आजादी के साल में भारत की सरकार बोलती है कि 33 प्रतिशत भारत की जमीन के कुल जंगल था, अब आजादी के 60 साल के बाद, 70 प्रतिशत जमीन पर ही जंगल रह गया, 70 प्रतिशत, मने लगबग आधे जं सच्चाई के साथ कि भारत में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट है, फिर भी जंगल साफ होते चले जा रहे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, जिस पर करोणों रुपए खर्च होते हैं हर साल पगार के, लेकिन जंगल बढ़ नहीं रहे, कम हो रहे, आजादी के बाद पर ऐसी हालत में हैं, कि आप पानी छूने की हिम्मत न करें, नहाना तो दूर की बात, गंगा को इतना मेला कर दिया, जमना तो इतनी मेली हो गई है कि कीचड़ ही कीचड़ दिखाई देता है, पानी ही नहीं है जमना, नदियों का नाश हुआ है, समुत्रों का नाश हुआ है आजादी के साल में भारत में लगबग साड़े छे लाख तालाब और तलया थे आज आजादी के साठ साल के बाद उसमें आदे से जादा बंद हो गए है या सरकारों ने उनकी जमीन एक्वाइर करके उनके बिल्डिंगे बना दी या लेंड माफिया वाले लोगों के हाथ में वो तालाब चले गए किसी भी शहर में देखो एक भी समस्या हल नहीं हो रही है हर समस्या का बढ़ता ही जा रहा है स्वरूप और प्रारूप तो शायद श्री राम जी जो भीविशन को कह रहे हैं कि देखो सत्ताहस्तांत्रन मात्र से किसी राजी की समस्या का समादान नहीं होता व्यवस्था बढ़नी चाहिए तब राजी की समस्यां यह थल होती है हम भारत वासियों ने श्री राम जी से अगर इतना ही सीख लिया होता कि सत्ता हस्तांतरन ही नहीं है व्यवस्था भी बदलो तो शायद भारत की समस्याओं का समाधान साथ साल में हो गया होता और अब श्री राम जी की कथा पड़के बार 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 मुझे ये इसपश्ट हो गया है कि भारत की कोई भी समस्या का समाधान करना है तो सत्ता बदलने से नहीं होगा व्यवस्था बदलने से होगा हम एक पार्टी को चुन कर लाएं उसको हटा कर दूसरी को बिठाएं दूसरी को हटा कर तीसरी को बिठाएं तीसरी से चौती को लाएं कुछ होने वाला नहीं बड़े-बड़े महान लोगों को प्रधान मंत्री बनाएं कुछ होने वाला नहीं जब तक व्यवस्था नहीं बदलेगी कितना ही अच्छा कोई प्रधान मंत्री आप बिठा दो उसमें से कुछ निकलना नहीं है क्योंकि ये मैंने नहीं कहा लाखों साल पहले श्री राम जी बोल कर गए बिवी शन को कि देखो ये ही होता है तो अब राम राज्य की बात अगर हम करें कि राम का राज्य स्थापित करना है तो पहला ही सूत्र शुरू होगा कि बारत का व्यवस्था परिवर्तन करना होगा तब भारत में राम राज्य आएगा नहीं तो ये रावण राज्य ही चलता जाएगा जो अंग्रेजों ने चलाया था अब वो ही काले अंग्रेज चलाएंगे इतना ही अंतर है तले गोरे अंग्रेज चलाते थे अब काले अंग्रेज रावड राजी तो वो ही चल रहा है अभी इसके बाद आखिर में मैं श्री राम जी की कथा के एक ऐसे अंश पे आता हूँ जो बीच का अंश है लेकिन मैंने जान पूझ के अंथ के लिए रखा उसको राम जी की कथा में एक इस्थान पर ऐसा है कि जब वो बन चले गए और उनके पिताजी का स्वर्गवास हो गया तो उनके छोटे भाई भरत राम जी के पास आए और उनको कहें कि चलो भाई वापस आपकी गद्धी आप समालो पिताजी का स्वर्गवास हो गया है तो राम और भरत का संबाद है और मेरा मानना ये है कि भारत की सभी राम कथाओं का सबसे केंद्रिय इस्थान अगर कोई है तो राम भरत संबाद है इसमें आप सब कुछ समझ सकते हैं पूरी दुनिया पूरा भ्रमांड पूरी व्यवस्था हैं सब इसी में समाहित है भरत राम का संबाद अगर राम चरित मानस में पढ़ना हो तो अयोध्या कांड में वालमीक रामाइंड में पढ़ना हो वहां भी है रगवन शम जो काली दास की सबसे सुन्दर्तम करती है उसमें एक सर्ग है बारवे नंबर का सर्ग उसमें भरत राम संबाद है और बारवे सर्ग का एक उपसर्ग है, जिसको श्री काली दास में नाम दिया है कश्चित सर्ग, अद्बुत है, कंबन रामाईन में बहुत विस्तार से है, काली दास का रगवन्शम उसमें बहुत विस्तार से है, रामचरित मानस में थोड़ा संख्षेप में है, वालमीक रा अद्बुत है मैं मानता हूं राम कथा का इस से अच्छा कोई दूसरा वो नहीं है हिस्सा नहीं है इसमें राम को जब मिलने के लिए भरत आते हैं और बताते हैं पिता जी की मृत्ति हो गई है और राजी को अब चलाना मेरे लिए तो मुश्किल है आपको वापस चलना तो राम जी उनसे कई प्रश्ण पूछ रहे और वो सारे प्रश्ण हमें बताते हैं कि राम राजी कैसा होता है और महात्मा गांदी ने इसी राम राजी की बात कही है राम राजी है क्या तो भरत आये कुशल श्रम पूछा गले मिलकर रोए वगरा वगरा सब हो गया फिर राम जी का पहला प्रश्ण जो भरत को है वो ये कि भरत तुम जिस राजी से आये हो आयोध्या का राज तुम कहते हो वो राम का राजी है माने मेरा राजी है अर्थात राम राजी है तो मैं तुमसे पूछता हूँ कि इस राजी को चलाने के लिए looking using a range का बारे में मैं कुछ प्रशन करता हूँ तुम उनका उत्तर अगर हां में देते हो तो मैं मानूंगा कि वो रामराजी है और ना में दे रहे हो तो मैं नहीं मानता कि वो रामराजी है तो भरत के रहे हैं आप प्रशन पूछिए जितनी मेरी हैसियत है छमता है मैं दूँगा तो पहला ही प्रश्ण शुरी राम जी पूछ रहे है वह पूछ रहे है कि क्या तुम अपने राज्ज के आचारियों का, वैद्धियों का, गुरुओं का, पुरोहितों का और अग्रजों का ऐसा ही सम्मान करते हो जैसा मैं करता था। पहला ही प्रश्ण है क्या तुम अपने राज्जी के आचारियों का गुरूओं का अग्रजों का पुरोहितों का वैसा ही सम्मान करते हो जैसे मैं करता था तो भरत कहते हैं हाँ मेरी कोशिश तो यही है कि मैं मेरे सबी अग्रजों का सम्मान करूं मेरी कोशिश तो यही है मैं मेरे सभी गुरुओं का सम्मान करू मैं मेरी कोशिश यह करता हूँ आचारियों का सम्मान करू लेकिन पुरोहितों के बारे में थोड़ी मुझे मन में आशंका रहती है राम पूछते हैं क्यों इसमें आशंका क्या है तो वो कह रहे हैं कि पुरोहित तो कर्मकांडी कराते हैं ना तो राम कहते हैं तो तुमने क्या मान लिया वो गुरूओं के नीचे हैं क्या आचारियों से कम हैं क्या तो कह रहे हैं कि मेरे मन में कभी-कभी ऐसा प्रशन आता है कि पुरोहितों को इतना ही सम्भानकियों देना जितना आचारियों को, जितना गुरूओं को, जितना उसको, क्योंकि हम माنتे है कि भगवान तो घटगट में है, ईश्वर तो हर कनमें व्यापत है, पुरोहित हम को कर्म कांड की तرف लेके जाते हैं, तरीके बताते हैं पूजा के जबकि ईश्वर तो कणकण में है गटगट में है भावना से ईश्वर है पुरोहित आई में क्या है अब राम जी का उत्तर सुनिए वो कहते हैं देखो भरत ये पुरोहित तुमारे राज्य की अर्थ व्यवस्था की रीड की हड़ी है जरा समझ रहे हैं धर्मस्यमूलम अर्थम अर्थस्यमूलम कामम और इसी बात को राम जी के जाने के कुछ लाक साल के बाद चानक के बोल कर गए है धर्मस्यमूलम अर्थम अर्थस्यमूलम कामम पहले मुझे ऐसा लगता था जब तक मैंने कम ब्रामाइन नहीं पढ़ी और ये शास्त्री रहे इस देश में लेकिन अब पता चला है कि चानक किसे लाखों साल पहले रामचंद्र जी ये कह रहे हैं बहरत को धर्मस मूलम अर्थम वो कहते हैं कि देखो धर्म के मूल में अर्थ है अगर तुम्हारी अर्थव्यवस्था मजबूत है तो धर्म करवाता है तो पूजा करवाता है तो पूजा करवाता है वो तो किसी कथा की सत्तिनरायन की या जो भी करवाता है लेकिन एक लिस्ट बनवाता है कि दस घड़े ले आना एकदम कोरे होने चाहिए बीस मीटर कपड़ा ले आना एकदम नया होना चाहिए इतनी चूड़ियां ले आना, बिना पहनी हुई होनी चाहिए दस किलो घी ले आना, ये सामगरी ले आना, ये लकड़ियां ले आना, ये बास मंगा लेना, ये ऐसा कर लेना, वैसा मैंने एक बार वो लिस्ट देखी तो कम से कम 108 चीज़ें रहती हैं उसमें सिंदूर ले आना, गुड ले आना, कलावा ले आना, ये कर लेना, वो कर लेना तो राम समझा रहे हैं कि देखो, जो आदमी पूजा तो भगवान की कराएगा, वो तो भावना से भी हो सकती है लेकिन जान पूछ कर वो इतनी चीज़ें मंगाएगा, क्योंकि कारीगर जो इन चीज़ों को बना रहे हैं, वो भिकना भी तो चाहिए उस दिन मेरे समझ में आया, श्री राम जी की परिभाशा कि पुरोहित मार्केटिंग मैनेजर होते हैं अब समझ में आया, इन से बड़ा मार्केटिंग मैनेजर कौन होते हैं अब देखो वो कह रहे हैं, घड़े ले आना, कोरे लाना, तो कुमार का काम बढ़ा के नहीं गड़े बिके उसके, फिर गड़े पे ढखने के लिए ढखन और ले आना, तो कुमार का काम और बड़ा बिक्री हुई फिर कहते हैं, सकोरे ले आना, कुलड ले आना, तो उसमें प्रशाद रखेंगे, तो ऐसे करेंगे, तो मिट्टी में पवित्रता होती है पवित्रता तो सभी चीजों में होती है लेकिन मिट्टी के ये नए नए बरतन अगर कोई पूजा में लाएगा और ऐसी रोज सैकुडों पूजाएं होती जाएंगी तो कुमारों का काम जिंदगी बर चलता रहेगा तो कारीगरों को जिंदा रखना है तो वो पुरोहित ही है वो नएने कपड़े मंगाते है तो जुलाहों का काम चलेगा बुनकरों का काम चलेगा धुनकरों का काम चलेगा वो नएने कुछ मान लीजे बास मंगवा लीजे तो बास के कारीगरों का काम चलेगा यग्य कराना है तो घी डलवा रहे हैं तो घी बनाने वाल गोपलों का काम चलेगा गो़ालों का काम चलेगा उनकी गाय की संख्या बढ़ेगी यूँकि घी बिकेगा और घी को जला के फूंक देना है ताकि नया घी हमेशा बनता रहेगा ये तो बहुत दूर की कोई बात है तो राम जब इसको बहुत विस्तार से समझाते हैं तब भरत कहते हैं च्छमा करना भाई मुझे ये समझ में नहीं आता था अब पता चल गया है कि पुरोहित राज्य व्यवस्था के अर्थ को समालते है इसलिए वो भी आचारे और गुरू के समकश है तो राम कहते हैं कि देखो कभी कभी ऐसा हो जाए कि गुरू का सम्मान कुछ कम हो आचारे का कम हो या किसी का लेकिन पुरोहितों का कम नहीं होने देना कभी है क्योंकि ये है तो राज्य की अर्थ व्यवस्था है अर्थवी अबस्ता मजबूत है तो धर्म टिकाओगे, धर्म टिकेगा तो राज ये आगे बढ़ेगा हमारी आखें खोलने वाला है ये concept आज तक हमारे देश में पुरोहितों को गाली देने का काम हमारे आधनिक पढ़े लिखे लोगों ने बहुत किया है कि ये पोंगापंथी हैं, डपोर शंकी हैं, ऐसे शंक बजा देते हैं, वैसे घंटा बजा देते हैं ये हमको इतना ही दिखाई देता है, इसके आगे का कुछ दिखाई नहीं देता कि वो कितनी बड़ी economy चला देते है और राम आगे का प्रशन पूछ रहे हैं, कि जिन पुरोहितों का तुम सम्मान करो ध्यान ये रखना कि वो पैसे के लिए कुछ न करते हो माने राइडर लगा दिया उन्होंने एक पुरोहित ऐसे हैं जो पैसा लेकर पूजा कराते हैं राम कह रहे हैं अगर ऐसे पुरोहित हैं तो उनका सम्मान करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो ज़्यादा पैसा देगा उसी का माल बिक्वाएंगे फिर तो इसलिए पुरोहित उन्हीं का सम्मान करना है जो पैसा खुद न लेते हो और कारीगरों का माल दिखवाने में मदद करते हो तो बिना पैसे लिए जो पूजा कराए वो पुरोहित है पैसे लेकर जो कराए राम उसको अच्छा नहीं मानते तो अगला ही प्रशन वो कहते है कि क्या तुमारे राजजी के पुरोहित पैसा लेके पूजा कराते हैं अगर कराते हैं तो उनको किनारे रखो तो बरत कह रहे हैं कि हाँ मैं अभी लौट कर ऐसी ही विवस्ता करूँगा कि वो बिना पैसे के पूजा कराए तो राम कहते हैं कि पुरोहित को तो अब वो पुरोहित के लिए कह रहा है पुरोहित को तो जिस घर में पूजा करानी है वहाँ का पानी भी ग्रहन नहीं करना चाहिए क्योंकि जो बड़ा काम वो करने जा रहा है अगर उस घर का पानी ही पीने लगे खाना ही खाने लगे तो लालच भाव आएगा और वो अपनी पुरोहिताई से चित हो जाएगा अब जरा इसको समझें थोड़े विस्तार में कि पुरोहित अगर पूजा करवाने वाले के घर खाना ना खाए पानी ना पीए अंग्रेजों ने इसी को परचार किया कि ये चुआ चूट मचाते पानी भी नहीं पीते उसके घर का मूर्ख अंग्रेजों को पता नहीं था उस पर पुस्तकों की पुस्तकें लिख डाले कि ये तो चुआ चूत मचाते हैं ये तो गरीवों के घर का पानी नहीं पीते ये तो नीची जाती और उची जाती करते रहते वो नीची उची जाती का प्रश्ण नहीं था जिनके घर पूजा करानी है है वो कोई भी जाती हो कोई भी संप्रदाय हो वहाँ पानी नहीं पीना है भोजन ग्रहन नहीं करना है डक्षना नहीं लेनी है बरसाद नहीं लेना है यह शृरीराम बोल कर गये तो उनका पालन करते हैं फिर आगे का प्रश्ण वो पूछते हैं भरत तुम सुबह ब्रह्म महुर्द में उठते हो केते हैं उठता हूं फिर वही काम करते हो जो मैं करता था प्रजा के बीच में जाते हो वहां जाके उनका दुख दर्द सुनते हो उनका हाल चाल लेके आते हो लोट कर आकर मंत्री मंडल की मीटिंग बुला के उसमें बहस करते हो के नहीं करते हो तो भरत कहते हैं कि हाँ मैं नियमित रूप से करता हूं लेकिन कोई-कोई दिन प्रमाद आ जाता है और मैं सुबह नहीं उठ पाता हूं क्योंकि मेरे पुराने कुछ संसकार हैं जो नाना के यहां से आए हैं तो उनके चलते कभी-कभी होता है तो राम कहते हैं कि ऐसे राजा को प्रमाद करना ठीक नहीं है अब तुम राजा हो सुबह ब्रम्म महुर्त में उठना और बिना किसी कौमा फुल स्टॉप के अब रोध के राजा को प्रजा के बीच में जाना दुख दर्द सुनना तो वो कहते हैं कि तब तुम राम राज्य के अधिकारी हो तो राम राज्य की परिभाशा है कि राजा हमेशा प्रजा के बीच में सुबह सुबह जाए बारत का कौन सा प्रधान मंतरी जाता है है कोई जो रोज पर जाके बीच में जाए और उनका दुख दर्द सुनके आए गलती से कभी हेलिकॉप्टर में बैठके आ जाता है बार राहत का काम देखने के लिए जो दिखाई नहीं देगा इतनी उचाही से अभी मैंने सुना कि राजस्थान में सौ साल का रिकॉर्ड टूटा है बार का तो यहां के जो राजा है ना मुक्हि मंतरी कहना चाहिए राजा वो हेलिकॉप्टर में बैठके ऐसे ऐसे स्थानों पर गए जहां बारी नहीं आई थी तो पत्रकार को पूछा गया भी तुम भी तो बैठे थे मुक्हि मंतरी के साथ तो उसने का हाँ बैठा तो था तो तुमने क्यों नहीं बताया तो उनने का जो बताने के लिए कहा गया उतना ही बताया तो क्यों गए थे ऐसे अलाके में तो मजा करने के लिए गए बाड़ राहत तो दूर है तो हमारे मंतरी महोद है मुख्य मंतरी महोद है प्रधान मंतरी महोद है राज़ पाल महोद है प्रजा के बीच में तो नहीं जाते हैं, उड़न खटोले पर बैठे रहते हैं, कई गूम टहल के चक्कर लगा के आ जाते हैं, बाढ़ रहत का काम होता रहता है, साल बर ऐसे ही चलता रहता है। फिर वो आगे का प्रशन पूछ रहे हैं, कि तुम तुमारे जो एडवाइजर हैं, उन मेंसे किस पर भरोसा करते हों, जो पैसे लेकर काम करते हैं, या जो अवैतनिक सेवाएं देते हैं, एडवाइजर दो तरह के, एक तो ऐसे जिनको आप पगार देते हैं, राजा की तरफ से, एक ऐसे जो बिना पगार के, तो बरत कहते हैं, कि मैं तो जादा भरोसा उन पर करता हूं, जो बिना पगार के होते हैं, तो उनका वही सही सलाह देंगे, जो तुमसे धन लेंगे, संपत्ती लेंगे, वो तुमारा मूट देखेंगे, तुम क्या चाहते हो, वो ही बोलें तो आजकल तो हमारे देश में कोई प्रधान मंत्री अवेतनिक सलाकार रखता नहीं है सब वेतनिक सलाकार हैं मंत्रियों की सुविधाय सभी सलाकारों को हैं तो प्रधान मंत्री को वो ऐसी ही सला देते हैं जो प्रधान मंत्री चाहते हैं वैसे ही देश चलता रहता है फिर राम जी आगे कह रहे हैं कि जब तुम मंत्री मंडल की बैठक करते हो तो कोई मंत्री ऐसा तो नहीं कि जो अंदर की बातें बाहर जाके बोलता हो तो भरत कह रहे हैं कि नहीं मेरे राज में मंत्री मंडल में तो कोई ऐसा नहीं है तो राम कहते हैं ध्यान रखना अगर मंत्री मंडल की अंदर की बातें बाहर गई तो राज ये तुमारा टिकेगा नहीं आज जड़ा देख लो हमारे हिंदुस्तान में कैबिनेट की मीटिंग चल रही होती है अंदर से कोई आ जाता है और न्यूस पेपर वालों को बाइट देके चला जाता है कि अंदर ये हो रहा है फटाक से ख़वर अगले दिन हेड्लाइन्स में आ जाती है फिर सब एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं ख़वर कहा से लीक हुई हमें नहीं मालूम जी अभी वो देखा नटवर सिंग का केस वो पाठक कमेटी की रिपोर्ट लीक हो गई प्रदान मंतरी कहते हैं मैंने नहीं की मंतरी मंडल के लोग कहते हैं मैंने नहीं की पिर वो कैसे गई लीक तो राम कहते हैं कि अंदर के कोई फैसले बाहर लीक अगर होते हैं तो ऐसे मंत्रियों को रखना नहीं तुरंत निकाल के बाहर करना फिर आगे वो पूछते हैं कि तुम जबी भी कोई योजना बनाते हो तो धन की व्यवस्था कैसे करते हो क्या प्रजा के ऊपर नए टेक्स लगाते हो नए कर लगाते हो या अपने राज्य का फालतू खर्च कम करके उससे योजना बनाते हो तो बरत कह रहे हैं कि मैं कोशिश करता हूँ कि मेरे राज्य के फालतू खर्चे कम करूँ और उसी से प्रजाके भलाई के काम करूं नए टेक्स लगाने में मुझे विश्वास नहीं है क्योंकि आप मानते हो कि ज्यादा टेक्स अच्छे नहीं है तो राम कहते हैं टेक्स उतना ही कि सरकार 12-13 टेक्स लेती थी आजादी के 60 साल में अब 63 टेक्स हो चुके और फिर भी विट्यमंत्री का पेट नहीं भरता हर समय कहते हैं और टेक्स लाओ और टेक्स लाओ हर दिन उनका स्टेटमेंट रहता है जादा से जादा लोगों को income tax के net में फशाओ जादा से जादा लोगों 7,5,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 वो खर्चे माने प्रधानमंत्री की पगार, प्रधानमंत्री की जी इस prop니다 का राश्रपती मुंख्य मंत्रियों सरकर यदिकारियों का करमचारियों का जिससे विकास का कोई काम नियूंग हूता है हमारी सरकार के Kul खर्चे का 90 प्रतिशत यही खर्चा है, मात्र 10 प्रतिशत प्लेंड एक्समेंडी चरहे, राम जी इसको उल्टा कह रहे हैं, वो बरत को कह रहे हैं कि 10 प्रतिशत खर्चा तो तुम्हारा अपना होना चाहिए, सरकार का 90 प्रतिशत प्रजा के उपर खर्चोना चाहिए, अब राम जी की कल्पना में में बजट बना रहा हूँ राम राजी का बजट और अगले साल आपको उस पर बात करूँगा पैसा बजट होना चाहिए जिसमें 10% खरचा फालतु का हो सरकार पर हो 90 प्रतिशत करचा विकास का हो तो बजट कैसा होना चाहिए और वो कह रहे हैं तो बजट तो होता ही होगा ऐसा तो नहीं है कि उनके राजी वे बजट नहीं होता होगा तब समझ में आएगा कि राम राजी का बजट कैसा होता है फिर वो कहते हैं कि तुमारी जो सुरक्षा व्यवस्था का खर्च है वो तुमारे कुल खर्चे से 15 प्रतिशत के जादा नहीं होना चाहिए अधिक से अधे जब इमर्जेंसी हो और कम से कम 5 प्रतिशत रहना चाहिए फिर वो आगे कह रहे हैं कि तुम तुमारे राज्जी के अधिकारी और मंत्रियों में क्वालिटी देखते हो या चापलूसी गुण देखते हो या उनकी चापलूसी वो तुमारे आगे पीछे हाँ जी हाँ जी हाँ जी करते गूमते रहें ऐसे लोगों को मंत्री बनाते हो या जो तुमारी गलत को गलत कहें सही को सही कहें और तुमें सही राय दें ऐसे लोगों को मंत्री बनाते हो तो बरत कहते हैं हाँ मैं कोशिश तो करता हूँ बिना चापलूसी करने वालों को ही मंत्री बनाओ फिर वो आगे पूछ रहे हैं तुमारे राजी में ब्रश्टा चार कितना है तो बरत कह रहे हैं मेरे राजी का कुल खर्चा प्रतिशत के ऊपर नहीं कंट्रूल रहना चाहिए आज हमारे देश में कुल खर्चे का सब्तर प्रतिशत करप्शन है आज की तारिए फिर राम जी पूछ रहे हैं कि तुम तुम्हारे राज्य में जो लोग चोरी करते हैं अपरात करते हैं वेईमानी करते हैं उनको दंड द चलना चाहिए वो कह रहे हैं कि जिसको भी दंड दो खुले में दो ताकि प्रजा को मालुम हो कि इस बेईमानी का इस चोरी का ये दंड है दंड खुले में दो मुकदमा जेल में चलाओ अभी यहां क्या होता है दंड जेल में होता है मुकदमा खुले में चलता है मने राम रावड राज्य का हिसाव है फिर राम पूछ रहे हैं कि तुम प्रजा से सुझाओ मांगते हो अपने बारे में अपने राज्य के नीतियों के प्रजा क्या कहती है तो वो कहते हैं हाँ नियमित रूप से सुझाओ लेता हूँ तो राम कहते हैं ठीक है फिर वो पूछ रहे है कि तुम्हारे मंत्रियों का ज्यादा समय प्रमाद में, मनुरंजन में और मौज मज़े में तो नहीं बीचता तो राम को बरत के रहें नहीं बीचता मेरे सब मंत्री महनत से काम करते हैं कोई मनुरंजन नहीं करता, कोई मौज मज़ा नहीं लेता तुर्ण का ये आपके लिए नहीं है मजा और मनुरेंजन प्रजा के लिए है राजा को नहीं करना फिर वो आज हमारे हैं क्या होता है प्रधान मंतरी महिने महिने वर की छुट्टी पर चले गए साब यूरोप के प्रवास पर राश्रुपती चले गए मुख्यमंतरी चले गए राजिपाल चले गए राम जी बोल कर गए कि राजा नहीं कर सकता ये काम प्रजा करे तो ठीक है राजा तो करी नहीं सकता सोच भी नहीं सकता फिर वो आगे प्रशन पूछ रहे है कि क्या तुम्हारी सेना तुम्हारे पूरे अधिकार में है हाँ क्या तुम्हारी सेना तुम्हारे सब आदेशों को मानती है हाँ क्या सेना में तुम्हारे यहां कोई विद्रोह तो नहीं है नहीं है तो फिर तुम निश्चिन्त हो सकते हो फिर वो कहते हैं कि सेना में जो सैनिक वीरता दिखाते हैं उनको तुम पुरुश्क्रत करते हो कि नहीं हाँ करता हूँ तो ये दूसरों के लिए अच्छा है फिर वो पूछ रहे हैं कि तुम जब कोई फैसला लेते हो तो तुमारे सम मंत्री एकमत होते हैं कि नहीं आम राय होती है कि नहीं तो भरत कह रहा है कि नहीं कभी-कभी ऐसा भी होता है कि 50 मंत्री एक तरफ होते हैं 51 एक तरफ होते हैं या 49 एक तरफ 51 एक तरफ तो मैं 51 वालों की बात माल लेता हूँ तो राम केते हैं ये अच्छा नहीं है सबको एक राय होना चाहिए तभी तुम्हारा राज जादा दिन टिकेगा माने 49-51 का राम जी ने reject किया है फॉर्मूला और हमारी संसद इसी पर चल रहे है जो 51 कह दे वो कानून जो 49 ना कहे वो कानून नहीं क्या है वो कितना ही सत्य हो अभी संसद में जादा संसदों ने कहा वेतन बत्ते बढ़ाओ तो बढ़ा दिया 15 मिनट में कुछ माइनौरिटी में थे जिन्होंने मना किया उनकी किसी ने सुना नहीं राम जी कहते हैं ये मैजोरिटी माइनौरिटी नहीं एक राय होनी चाहिए आम राय होनी चाहिए और जब तक आम राय नहीं बने तब तक फैसला मत करो बार बार बैठो बार बार बैठो हमारे यहां डेमोकरेसी के सारे प्रिंसिपल तो श्री राम जी तै करके चले गए अब ये हमारा दुर भाग ये है कि हमने उनको देखा नहीं रगवन्षम में पूरे सारे प्रिंसिपल है हमारी सरकार ने अंग्रेजों की नकल करके parliamentary democracy लाया जो श्रीरामजी के रामराजी की democracy ले आई होती तो सभी शहीदों की आत्मा को शरदांजली हो गई होती फिर ऐसे ऐसे उन्होंने बहुत अच्छे प्रश्ण किये और ये सारे प्रश्ण इतने अद्वुत है कि एक एक प्रश्ण पर मैं आपसे आदा घंटे एक घंटे बात कर सकता हूं अगर विस्तार से। लिकिन मैं आपके सिर्फ ध्यान में लाना चाहता हूं कि शरी राम के राज्जी की व्यवसथा कैसी है राम राज्जी कैसा है और राम राज्जी कोई कपोल कलपना नहीं है फोस धरातल पर खड़ी हुई एक अवधारणा है जिसमें गनतंत्र है प्रजा जाओ, मेरी जरूरत तब पढ़ेगी जब तुम रास्ते से बटक जाओ, तब वो कहते हैं कि कम से कम आपकी खड़ाओं तो दे दो, वो ही ले जाता हूँ, तो ठीक है, ले जाओ, ले जाओ, लेकिन विचार ये है, इसके हिसाब से राज्य चलाओ, इस से अलग मत जाओ, तो जितने राम कता कहने और कहलवाने वाले लोग हैं सबसे बात की, किसी ने मुझे संतुष्ट नहीं किया, हर जगे निराशा मिली, वो राम के दूसरे दूसरे रूपों की बहुत चर्चा करते हैं, राम बड़े कोमल हैं, राम बड़े दयालू हैं, उनकी आँखें बहुत स परम हैं, उस पे बात ही नहीं करते हैं, बात ही नहीं करते हैं, कई राम कता सुनाने वालों के हाँ मैं चुप चाप जाके बैठाओं के अब कहेंगे, अब कहेंगे, अब कहेंगे, अब कहेंगे, लेकिन बात ही नहीं आती, बरत राम संबाद की भी बात आती है, तो राम न में इसको कहने की नेतिकता नहीं हो या हिम्मत नहीं हो क्योंकि आदमी दूसरे को कहता है उससे ज़्यादा अपने को कहता है जब मैं बोलता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं दूसरों से नहीं अपने से बात कर रहा हूँ क्योंकि कोई भी बोलने से पहले अपने से मुखातिब होता है अपने से बोलता है शायद वो नहीं बोल पाते हो और मैं पूरी बिनम्रता से कहता हूं कि आज हिंदुस्तान में जो राम कथा हो रही है वो राम की कथा नहीं है वो व्याबार की कथा है उसमें कोई आपसे आएगा बाकाइदा डील करेगा कि भाईया मुझको इतने लाख चाहिए आप दे सकते हो तो आप कराओ नहीं दे सकते तो मैं दूसरे से बात करता हूँ ये सुविधाय चाहिए ये सुख चाहिए इतना पैसा चाहिए इतना चड़ावा आना चाहिए उसके बाद ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए एसी मंच होना चाहिए फिर राम चंदर जी के वन गमन की कहानी एसी मंच से सुनाएंगे दुखों का पहार तूट पड़ा राम पर हम एसी मंच में बैटके सुनाइंगे कि राम चंदर जी को ये दुख है राम चंदर जी को वो दुख है तो मुझे लगता है कि हम राम राजी की तरफ तो बढ़ नहीं पा रहे हैं राम की कथा का व्यावसाए तो जरूर इस देश में चल पड़ा है धन्दा भी चल पड़ा है मेरी ऐसी माननेता है कि इस देश को इस राम कथा के व्यावसाए से निकाला जाए और इसको राम के राजी की तरफ ले जाने वाला कोई प्रेरना पुंज बनाया जाए मेरा ऐसा मानना है कि साट साल से राम कथा सुनने और सुनने के बाद भी अगर हम में राम जी का चरित्र नहीं प्रवेश करता है तो इसको सुनने सुनने से कोई फाइदा नहीं है और मेरा ये मानना है कि अगर राम कथा सुनाने से इस देश में राम राजी की तरफ बढ़ने का कोई एक कदम उठता है तो इसमें बहुत सार्थकता है तो मैं राम जी की कथा को इस द्रश्टी से देखता हूँ कि भारत की आज की समस्याओं का समाधान करे ये और इस देश में राम राजी की स्थापना करे तो जाकर इसकी सार्थकता सुद्ध हो और शायद राम भी यही चाहते थे अगर वो व्यवसाय और व्यापार वाले व्यक्ति होते तो ये प्रशन नहीं पूछते कि तुम ऐसे पुरोहितों को सम्मान नहीं करना जो पैसे के लिए काम करते हैं उनको बाहर करते हैं ऐसे ही पुरोहितों का सम्मान करना जो किसी के घर का पानी भी न पिये निस्वार्थ भाव से काम करें राम आदर्श बने हैं मरियादा पुर्शोत्तम बने हैं तब जब उन्होंने महल छोड़ा है सुख छोड़े हैं और अपनी सुविधाएं छोड़ी है साधरन व्यक्ति के कश्टों को रहकर जी कर अनुभव किया है और उनके बीच में से ऐसे ऐसे लोगों को तपस्वी बनाकर खड़ा किया है जिन्होंने चक्रवर्तिक तुपद समाला है तब वो मर्यादा पुर्षोत्तम बने जब तक उनका महलों का जीवन है कोई उनको मर्यादा पुर्षोत्तम नहीं कहता महल छोड़कर बन में चले गए हैं और आदर्श की स्थापना करने में लगे हुए हैं तब वो मरियादा पुर्शोत्तम बने हैं तो हम मरियादा पुर्शोत्तम राम की बात करें उनके रामराज्य की बात करें और कुछ कोशिश करें कम से कम सपना तो देखें कि इस देश में रामराज्य लाना है जो हमारे शहीदों का अधूरा है गांदी जी तो कहते थे कि आजादी के बाद कुछ करना है तो रामराजी ही लाना तो मैं मानता हूं कि हम सब मिलकर अगर इस रामराजी को लाने में थोड़ा भी लग जाएं तो कोई मुश्किल नहीं है कि अगले 3-4-5 वर्षों में ये रामराजी नहीं आ जाएगा और इस देश के हर नेता से प्रधान मंतरी से मुख्य मंतरी से राजिपाल से एक ही प्रशन पूछे तुम रामराजी के लिए कर क्या रहे हो राम जी कहते हैं कि 10% खर्चा फालतू 90% विकास का तुम कर रहे हो नहीं कर रहे हो तो छोड़ दो कुरसी हम किसी ऐसे को लाएंगे जो रामराजी इस्थापित करने में मदद करेंगे तो मैं वानता हूँ कि इसको एक अभ्यान के रूप में चला लाए हम लोग कोशिश कर रहे हैं एक स्वदेशी अभ्यान इस देश में चलाने की लेकिन एक अभ्यान ऐसा भी चले जो रामराजी की इस्थापना इस देश में कराए ऐसी भावना के साथ आपको सबको धन्यवात देता हूँ राम जी की आकरी बात कहते हूँ खत्म करता हूँ जो कभी भूलिये मत जब विवीशन को राम जी राजा बना रहे हैं और सोने की लंका विवीशन को सौप कर जा रहे हैं तो विवीशन उनको कहते हैं कि आप यहीं रह सकते हैं मैं आपके नीचे काम कर सकता हूँ कोई मुझे तकलीफ नहीं है आप समराट रहें, राजा रहें मैं आपके नीचे रहूँ तब राम जी कहते हैं कि मेरी जो मात्र भूमी है वो स्वर्ग से भी महान है इसलिए मुझे लौटना तो मात्र भूमी में है तुमारी ये सोने की लंका तुमको मुबारख है मेरे लिए तो ये मिट्टी के समान है मेरी तो मात्र भूमी स्वर्ग से भी महान है ये बात हम कभी न भूले श्री राम जी की ये बात हमारे हिर्दय में रहे कि हमारी मात्र भूमी स्वर्ग से भी महान है अमरीका यूरोप चाहे जितनी बड़ी सोने की लंकाएं हो वो हमारे लिए मिट्टी की धूल के बराबर है अगर ये बात हमको समझ में आ जाए श्री राम जी की तो हिंदुस्तान से गए हुए दो करोड एनाराइज एक छण में अमरीका यूरोप चोड़ देंगे और उनकी बुद्धी और पैसे का सारा उपयोग इस देश के विकास के लिए हो जाएगा और ये देश सच में सोने की चलिया बन जाए ऐसी भावना के साथ आप सब क्यों प्रणाम करता हूँ और श्री राम आपको ऐसी प्रेरना दें कि हम सब मिलकर उनके राजी की स्थापना करने में लग जाएं भावना के साथ आप सब काभार बहुत धन्यवाद कल शाम को इसी इस्थान पर साथ बज़े में एक व्याख्या नौर देने वाला हूँ भारत और यूरोप भारत की सब्विता, यूरोप की सब्विता भारत की संस्कृती, यूरोप की संस्कृती दोनों में क्या अंतर है दोनों की भिन्निताएं क्या है हम उनकी नकल नहीं कर सकते वो हमारी नकल नहीं कर सकते करेंगे तो दोनों डूब जाएंगे इसलिए हर देश की सब्विता और संस्कृती विशिष्ट होती है तो भारत की संस्कृती की क्या विशेष्टा है सब्विता की क्या महानता है यूरोप की क्या विशेष्टा है दोनों ठीक से समझें फिर कौन सा हमारे लिए अनुकरनी हैं उस रास्ते पर चलें क्योंकि आज पड़े लिखे लोगों ने अंद भक्ती दिखाना शुरू किया है अमेरिका और यूरोप का बिना सोचे सोचे उनकी सब्विता के गुणगाना शुरू किया है मुझे लगता है कि एक बार हम उनको ठीक से समझ ले और समझ बन गई तो क्या छोड़ना है क्या रखना है वो हम तैकर पाएं कल शाम को साथ बज़े यही व्याख्यान होगा इसी स्थान पर होगा आप आएं और अपने साथ अपने इश्टमित्रों को भी लाएं ऐसी भावन धन्यवाद